नमस्कार, welcome to career mantra 9.1। मैं ankit yadav आपके अपने youtube channel में आपका स्वागत करता हूं। आज की क्लास में हम उत्तर प्रदेश lekhpal के लिए gramin parivesh का पोर्शन इस क्लास में कर रहे हैं। इससे पहले हमने चैप्टर 9 कंप्लीट कर लिए हैं, अगर आपने वो ना देखे हों तो देख लीजिए। आज की क्लास में हम चैप्टर नंबर 10 कंप्लीट करेंगे। इसमें हम उत्तर प्रदेश का सामान्य ज्ञान मतलब कि यूपी स्पेशल कंप्लीट पढ़ेंगे। ये सभी चैप्टर्स हम इस बुक से कंप्लीट कर रहे हैं। आपने मेरे साथ अगर ये बुक कंप्लीट कर ली तो आपकी 100% एक सीट ज़रूर पक्की हो जाएगी। होता क्या है कि जब हम अकेले बुक को पढ़ते हैं तो हम एक या दो पेज पढ़ करके छोड़ देते हैं, कंप्लीट बुक नहीं कर पाते हैं। ठीक है, तो मैं one by one chapter by chapter इस बुक को कंप्लीट करा रहा हूँ, तो 10 से 12 दिन में ये बुक कंप्लीट आपकी हो जाएगी अगर आप इस तरह से मेरे साथ पढ़ेंगे। ठीक है, इस बुक में 6000 प्रश्नों का महामैराथन कंप्लीट दे रखा है, तो आप समझ सकते हैं 6000 क्वेश्चन करने के बाद आपका कॉन्फिडेंस लेवल कहाँ तक पहुँच जाएगा। ठीक है, तो एक मोटिवेशनल कोटेशन पढ़ते हैं, फिर उसके बाद हम अपनी क्लास शुरू करेंगे आपके लिए। ठीक है, तो चलिए मोटिवेशनल कोटेशन देख लेते हैं। जिस मेहनत से तू आज भाग रहा है, जिस मेहनत से तू आज भाग रहा है, वही कल तुझे सफलता दिखाएगी। झोंक दे खुद को इस आग में, यही आग तुझे हीरा बनाएगी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हीरे की तरह चमकने के लिए, संसार में अपना मुकाम बनाने के लिए, अपने माता पिता का नाम रोशन करने के लिए और lekhpal में अपनी एक सीट 100% पक्की करने के लिए आपको खुद ही मेहनत करनी पड़ेगी। चलिए मैं आपका साथ दूंगा इस मेहनत को कराने में। ठीक है, तो इसी के साथ आज की क्लास हम शुरू करते हैं। आज की क्लास के क्वेश्चंस देखते हैं। चलिए उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान हम आज शुरू करते हैं। इस पूरी वीडियो में ही, एक ही वीडियो में ही हम पूरा यूपी स्पेशल कंप्लीट करेंगे आपके साथ। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। उत्तर प्रदेश की स्थापना। ठीक है, थोड़ा मैं बड़ा कर देता हूँ इसे, जिससे कि आपको और थोड़ा सा विजिबल रहे। ठीक है, अब चलिए चलते हैं। उत्तर प्रदेश की स्थापना, तो उत्तर प्रदेश की स्थापना हुई थी 24 जनवरी 1950 को। ठीक है, स्थापना कब हुई थी? 24 जनवरी 1950 को। उत्तर प्रदेश का पुनर्गठन कब हुआ था? तो पुनर्गठन मतलब दोबारा से गठित कब हुआ था उत्तर प्रदेश? तो उत्तर प्रदेश दोबारा से गठित हुआ था 1 नवंबर 1956 को, 1 नवंबर 1956 को। राज्य का विभाजन, अब उत्तर प्रदेश राज्य का विभाजन मतलब कि क्या है, उत्तर प्रदेश से क्या है, उत्तराखंड आपका टूट के अलग हुआ था, तो कब हुआ था? तो 9 नवंबर 2000 को। ठीक है, 9 नवंबर 2000 को इसका विभाजन हुआ उत्तर प्रदेश राज्य का। ठीक है, अब क्षेत्रफल की बात कर लेते हैं। इसका क्षेत्रफल जो है यूपी का इस समय जो है 2,40,928 वर्ग किलोमीटर। कितना है? 2,40,928 वर्ग किलोमीटर। अब क्षेत्रफल की बात करें कि संपूर्ण मतलब जो भारत है उसके संपूर्ण भारत के क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग इसका कितना है, तो क्षेत्रफल जो है संपूर्ण भारत का जो है दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर, ठीक है, संपूर्ण भारत में अगर इसे देखते हैं वर्ग किलोमीटर, ठीक है, वही है। अब क्षेत्रफल के अनुसार इसका नंबर कौन सा है, तो ये क्षेत्रफल के अनुसार चौथे नंबर पर, कौन से नंबर पर है, चौथे नंबर पर है, ठीक है। क्षेत्रफल के अनुसार ये कौन से नंबर पर है, चौथे नंबर पर है। कुल जनसंख्या इसकी कितनी है, तो कुल जनसंख्या है इसकी वन नाइन नाइन, ठीक है, कॉमा एट वन टू, ठीक है, कॉमा थ्री फोर वन। तो देखिए ये मिलियंस में हो गई है, ठीक है, कुल जनसंख्या कितनी हो गई, मिलियंस में हो गई है, पर अगर परसेंटेज में देखी जाए तो सोलह दशमलव इक्यावन परसेंट इसकी कुल जनसंख्या है, ठीक है। अगर वैसे काउंटिंग किया जाए तो ये हो जाएगी आपकी उन्नीस अरब हो जाएगी, ठीक है, उन्नीस अरब अट्ठानवे लाख बारह हज़ार नौ सौ इकतीस, ठीक है, उन्नीस अरब अट्ठानवे लाख बारह हज़ार नौ सौ सॉरी तीन सौ इकतालीस जो है इसकी जनसंख्या हो जाएगी। अब क्या है, जनसंख्या की दृष्टि से भारत में स्थान इसका कौन सा है, तो ये फर्स्ट नंबर पर है, सबसे ज़्यादा जनसंख्या भारत में, भारत में जो कहाँ पर है, यूपी के अंदर ही है, ठीक है, भारत हम स्थान पर है ये यूपी, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे क्वेश्चन चलते हैं हम लोग। फर्स्ट नंबर पर हमारा यूपी हो गया है। अब देखिए आगे देखते हैं इसमें और क्वेश्चन। सीमावर्ती प्रदेश, इसकी देश की सीमा से लगे हुए राज्य कौन कौन से हैं या प्रदेश, केंद्र शासित प्रदेश कौन कौन से, वो देख लेते हैं। तो इसकी सीमा से आठ तो राज्य लगे हुए हैं। कितने राज्य लगे हुए हैं, आठ तो राज्य लगे हुए हैं, ठीक है, आठ राज्य लगे हुए हैं और एक केंद्र शासित प्रदेश लगा हुआ है। आठ राज्यों में हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, उत्तराखंड, झारखंड, ठीक है, ये इसके आठ राज्य हो गए, ठीक है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और एक सात, ठीक है, इस तरह से, और ये आठ, आठ राज्य हो गए। और एक केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली, ठीक है, कौन सा हो गया, दिल्ली हो गया, ठीक है। अब सर्वाधिक क्षेत्र स्पर्शों सॉरी सर्वाधिक राज्यों को स्पर्श करने वाला जिला, इसका कौन सा जिला जो है सबसे ज़्यादा जो है राज्यों को स्पर्श करता है, तो वो है आपका कौन सा, सोनभद्र है। कौन सा, सोनभद्र। सोनभद्र जो है चार राज्यों को स्पर्श करता है, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार और झारखंड, ये चार राज्य हैं, ठीक है। राजधानी इसकी कौन सी है, राजधानी है इसकी लखनऊ। कौन सी राजधानी है, लखनऊ। लखनऊ जो है 1935 में स्थापित हुई थी। 1836 में यूपी की राजधानी कौन सी थी, आगरा थी। और अठारह सौ बावन में जो है, बावन से जो है क्या हो गई थी, प्रयागराज हो गई थी। फिर उसके बाद अब वर्तमान में लखनऊ है। राष्ट्रीय भाषा इसकी कौन सी है, इसकी राष्ट्रीय भाषा प्रथम भाषा है hindi उन्नीस सौ सैंतालीस से, और द्वितीय भाषा जो बनी है वो बनी है उर्दू उन्नीस सौ नवासी से, ठीक है, 89। आगे चलते हैं।
राजकीय चिन्ह कौन सा है? सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स चले, एक भी क्वेश्चन आपको मिस नहीं करना, सारे जो है दो तीन बार देख करके वीडियो या फिर लिख करके याद करना, कुछ चीज़ छोड़नी नहीं है। वीडियो पॉज करके देखिए, स्क्रीनशॉट लेके या करिए, कैसे भी करिए, पर करना आपको ही पड़ेगा, क्वेश्चन जरूर बनेगा इसमें से, ठीक है। राजकीय चिन्ह, अब राजकीय चिन्ह आपका आपने यूपी का देखा होगा, उसमें क्या होता है, एक वृत्त होता है, सर्किल होता है, सर्किल में दो तो मछलियाँ होती हैं, एक तीर धनुष मतलब कि तीर कमान होता है, ठीक है, धनुष और तीर होता है, ठीक है। और यह चिन्ह 1938 में अपनाया गया था। कब आया था? 1938 में आया था। राजकीय नृत्य, यहाँ का राजकीय नृत्य कौन सा है, डांस कौन सा है, तो यह है कथक, ठीक है। राजकीय खेल कौन सा है यहाँ का? हॉकी है। पुष्प कौन सा है? पलाश है या फिर टेशु, पलाश या टेशु दोनों ही एक ही नाम है, ठीक है, पलाश कह लो या टेशु के फूल कह लो, ठीक है। अब ये जो टेशु के फूल अपनाया गया था 4 जनवरी 2011 को अपनाया गया था। अब बात करते हैं वृक्ष कौन सा है यहाँ का? अशोक है। कौन सा वृक्ष है? अशोक है। पक्षी कौन सा है? सारस या फिर क्रौच, ठीक है, सारस अथवा क्रौच दोनों एक ही बात है। पशु कौन सा है? बारहसिंगा है, ठीक है। पशु कौन सा है आपका? बारहसिंगा है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, कहाँ गया? हाँ, बारहसिंगा। अब राज्य का विधानमंडल, तो राज्य का विधानमंडल कौन सा है? अब देखो विधानमंडल जो है द्विसदनात्मक, दो सदन है, ठीक है। एक तो होती है इसमें विधान सभा और एक होती है विधान परिषद, ठीक है। कौन कौन से होते हैं? विधानसभा और विधान परिषद, दो होते हैं, ठीक है। विधानसभा का गठन कब हुआ था? तो जुलाई 1937 में हुआ था। कब हुआ था? जुलाई 1937 में हुआ था। स्वतंत्रता के बाद विधानसभा का गठन कब किया गया? तो विधानसभा गठन जो किया गया था 8 मार्च उन्नीस सौ बावन को किया गया था, 8 मार्च उन्नीस सौ बावन को। वर्तमान में विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या कितनी है? तो विधानसभा के कुल सदस्यों की संख्या है 404, ठीक है। पर 403 तो निर्वाचित होते हैं, 403 के ऊपर वोटिंग होती है और एक जो है एंग्लो इंडियन होता है, ठीक है। तो 403 सदस्य निर्वाचित होते हैं। अभी वोटिंग हुई थी यूपी में, तो आपको पता ही होगा कि 403 वोट, 403 सीटों पर भी वोटिंग हुई थी विधानसभा की, ठीक है। उत्तराखंड राज्य के गठन से पूर्व उत्तर प्रदेश विधानसभा में कुल सदस्यों की संख्या कितनी थी? तो कुल सदस्यों की सीटों की संख्या या सदस्यों की संख्या थी 425। पहले कितनी थी? 425 थी, जब जो है उत्तराखंड नहीं बन, मतलब टूटा नहीं था। अब जो है 403 रह गई हैं, ठीक है। आगे देखते हैं सबसे कम विधानसभा सीटों वाला जिला, तो सबसे कम सीटें कहाँ पर हैं? श्रावस्ती में है, महोबा और चित्रकूट। श्रावस्ती, महोबा और चित्रकूट, इसमें जो है दो दो सीटें हैं, क्या किसकी? विधानसभा की, ठीक है। आगे देखते हैं सर्वाधिक विधानसभा सीटों वाला जिला कौन सा है? तो वो है प्रयागराज। प्रयागराज में टोटल 12 सीटें, कितनी सीटें हैं? 12 सीटें हैं। याद करने वाले दोनों इंपॉर्टेंट फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि अभी चुनाव निकल के गए तो इनमें से क्वेश्चन बना सकता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं।
ठीक है, प्रयागराज तक हमने देख लिया है। ठीक है, बारह सीटों तक हमें याद हो गया है। आगे देखते हैं। हाँ, अब देखिए विधान परिषद का गठन, तो विधान परिषद का गठन जो हुआ था वो जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ था। कब हुआ था? जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस में। वर्तमान में विधान परिषद के कुल सदस्यों की संख्या कितनी है? तो विधान परिषद की कुल सीटें हैं आपकी सौ। ठीक है, कितनी सीटें हैं? सौ। उत्तराखंड राज्य के गठन से पूर्व उत्तर प्रदेश विधान परिषद में कुल सीटों की संख्या पहले कितनी थी? जब उत्तर प्रदेश टूटा नहीं था तो उस समय एक सौ आठ थी। कितनी थी? एक सौ आठ थी। लोकसभा सीटें यूपी में कितनी है? तो लोकसभा सीटें हैं आपकी अस्सी। राज्यसभा सीटें कितनी हैं? तो वो है आपकी इकतीस। कितनी सीटें हैं? इकतीस। पूर्वांचल, पश्चिम, पश्चिमांचल, मध्यांचल व बुंदेलखंड में विधानसभा सदस्यों की संख्या क्रम से कितनी है? तो इन सब एरियो में पूर्वांचल, पश्चिमांचल, ठीक है, इनमें है एक सौ बासठ, एक सौ उनचास, तिहत्तर और उन्नीस, ये सीटें हैं, ठीक है, विधानसभा की। सत्रहवीं विधानसभा के लिए महिला चुनी गई थी, ठीक है, तो महिलाएँ जो कितनी चुनी गई थी? तो फोर्टी टू परसेंट महिलाएँ चुनी गई थी विधानसभा के लिए, बयालीस परसेंट, सॉरी बयालीस परसेंट नहीं, बयालीस महिलाएँ चुनी गई थी। तो परसेंटाइल देखा जाए तो ये परसेंटेज में होता है दस दशमलव बयालीस, ठीक है, तो बयालीस महिलाएँ चुनी गई थी, उसमें से जो है छत्तीस महिलाएँ बीजेपी की थी और छः जो है अन्य की थी। पंद्रहवीं और सोलहवीं विधानसभा में महिला सदस्यों की संख्या, सदस्य की संख्या क्रम से कितनी थी? तो तेईस थी। कितनी थी? तेईस थी, ठीक है, पाँच दशमलव सत्तर परसेंट थी ये, पाँच दशमलव सत्तर परसेंट, और ये आ रही है तेईस थी और पैंतीस भी थी, ठीक है, इस तरह से। आगे देखते हैं, पंद्रह और सोलह दो विधानसभा हो गई, पंद्रह की तो तेईस हो गई और सोलह में की हो गई पैंतीस। लोकसभा में एससी व एसटी के लिए आरक्षित सीटें कितनी हैं? तो देखो एससी के लिए लोकसभा में सत्रह सीटें हैं, ठीक है, सेवनटीन है, पर एसटी के लिए कोई भी सीट नहीं है, जीरो सीट है। विधानसभा में एसटी, एससी और एसटी की सीटें कितनी हैं? तो एससी की तो हैं चौरासी, कितनी है? चौरासी, और एसटी की मात्र दो सीटें हैं विधानसभा में, ठीक है। बहुत अच्छे अच्छे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स दे रखे हैं इस बुक में, ठीक है, बहुत अच्छा निकाला गया, ठीक है। मतदाताओं की संख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा व सबसे छोटा संसदीय क्षेत्र कौन सा है? ठीक है, तो मतदाताओं की स्थिति से सबसे बड़ा होना चाहिए, मतदाता सबसे ज़्यादा, ठीक है, और सबसे छोटा, ठीक है, तो सबसे ज़्यादा मतदाता कहाँ पर है? गाजियाबाद में, और सबसे छोटा जो संसदीय क्षेत्र है वो बागपत है, ठीक है, गाजियाबाद व बागपत, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, ठीक है, अब देखते हैं इसमें क्या है। हाँ, अब अब तक कुल राष्ट्रपति शासन, तो राष्ट्रपति शासन यूपी में लग चुका है कितनी बार? दस बार लग चुका है। कितनी बार लग चुका है? दस बार लग चुका है। जनगणना के समय छोटे बड़े नगरों की कुल संख्या कितनी है? तो जनगणना जब हुई थी तो उस समय छोटे बड़े नगर हैं आपके नौ सौ पंद्रह। जनगणना के समय वैधानिक, वैधानिक नगरों की कुल संख्या कितनी है? तो छः सौ अड़तालीस। सर्वाधिक व सबसे कम वैधानिक नगरों वाले जिले कौन कौन से हैं? तो देखो सबसे कम वैधानिक, देखो सर्वाधिक सबसे ज़्यादा और सबसे कम, तो सबसे अधिक है तो बदायूं और सबसे कम है आपका श्रावस्ती। बदायूं में तेईस और श्रावस्ती में दो।
राज्य में योजनाबद्ध नगर, ठीक है, तो योजनाबद्ध मतलब कि बिल्कुल प्रॉपरली अरेंज नगर कौन सा है, तो वो है आपका ग्रेटर नोएडा, ठीक है। तीन नगर हैंगे, मतलब कौन कौन से, तीन नगर हैं, ठीक है, greater great Noida, greater Noida और न्यू कानपुर सिटी। ये तीन नगर जो है योजनाबद्ध करके बनाए गए हैं, Noida, greater Noida, new Kanpur city, ये तीन नगर हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। आवास व विकास परिषद, ठीक है, तो आवास व विकास परिषद है आपके कितने हैं, चौवन है, ठीक है, कितने हैं आपके, चौवन है, ठीक है। विकास प्राधिकरण आपके कितने हैं, ट्वेंटी सेवन है। विशेष क्षेत्र विकास प्राधिकरण कितने हैं आपके, पाँच हैं, कितने हैं आपके, पाँच हैं। संभागों मतलब कि मंडलों की संख्या कितनी है यूपी में, तो अठारह है, ठीक है, कितनी है, अठारह। अठारहवां अलीगढ़ है, ठीक है। लास्ट वाला पूछा जाएगा, सारे नहीं पूछे जाएंगे, आपसे पूछा जाएगा अंतिम कौन बना था, तो अठारहवां मंडल जो बना था अलीगढ़ बना था, अप्रैल 2008 में बना था, ठीक है। सबसे बड़ा संभाग, सबसे बड़ा मंडल आपका कौन सा है, तो वो है आपका कानपुर, लखनऊ और मेरठ, ठीक है। क्यों है ये तीनों, क्योंकि इसमें जो है छः छः जिले हैं सभी में, कानपुर में भी छः जिले, लखनऊ में भी छः जिले और मेरठ में भी छः जिले हैं, ठीक है। सबसे छोटे संभाग या मंडल कौन से, सबसे छोटे कौन कौन से हैं, तो वो है आपके मिर्जापुर, आजमगढ़, बस्ती, झांसी व सहारनपुर। इसमें कितने कितने जिले हैं, तीन तीन जिले हैं सभी में, ठीक है। मिर्जापुर, आजमगढ़, बस्ती, झांसी और सहारनपुर, इन सभी में कितने कितने जिले हैं, तीन तीन जिले हैं। जिलों की संख्या टोटल कितनी है, तो जिलों की संख्या है टोटल पिचहत्तर, ठीक है। उच्च न्यायालय आपका कहाँ पर है, तो वो है आपका प्रयागराज, ठीक है। इलाहाबाद भी बोल सकते हैं, प्रयागराज बोल सकते हैं। स्थापना हुई थी अठारह सौ छियासठ में और खंडपीठ है इसकी लखनऊ में। राज्य उपभोक्ता आयोग कहाँ पर है आपका, लखनऊ में है। राज्य सूचना आयोग वो भी कहाँ है आपका, लखनऊ में। न्यायिक प्रशिक्षण केंद्र आपका कहाँ है, लखनऊ में है, ठीक है। आपराधिक आर्थिक अपराधों के लिए विशेष न्यायालय कहाँ पर है, तो वो आपकी लखनऊ में है, मेरठ में, आगरा में, बरेली में और आपका वाराणसी में, ठीक है। लखनऊ, मेरठ, आगरा, बरेली और वाराणसी, इन जगह पर आपकी क्या है, इन जगह पर आपकी क्या है, आर्थिक आपराधिक न्यायालय है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। आर्थिक आपराधिक न्यायालय कहाँ गया आपका, हाँ यहाँ तक हो गया, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। हाँ, औद्योगिक न्यायाधिकरण, ठीक है, औद्योगिक न्यायाधिकरण कहाँ पर है आपका, प्रयागराज, गोरखपुर, कानपुर, आगरा, मेरठ और लखनऊ में है। प्रथम केंद्रीय कारागार कहाँ है, ठीक है, कारागार मतलब कि जेल कहाँ है पहला वाला, तो सबसे पहले बना था आगरा में बना था अठारह सौ चौवालीस में। महिला बंदी निकेतन कहाँ पर है, तो वो लखनऊ में है। श्रम न्यायालय संख्या कहाँ पर है, ठीक है, श्रम न्यायालय की संख्या कहाँ कितनी है हमारे यहाँ पर, बीस है। किशोर सदन या अल्पवयस्क कारावार मतलब कि छोटे बच्चों की जेल कहाँ पर है आपकी, बरेली में है।
पारिवारिक न्यायालयों का प्रारंभ, ठीक है, वो कब हुआ था हमारे यहाँ पर? तो उन्नीस सौ चौरासी में। पंचायतों में महिलाओं के लिए आरक्षित सीटें कितनी हैं? तो तैंतीस हैं, ठीक है, वन बाई थ्री, ठीक है, कितना परसेंट है? तैंतीस परसेंट कह सकते हैं, one by three. Uttar Pradesh न्याय न्याय वो सॉरी उत्तर प्रदेश नागरिक सुरक्षा केंद्र स्थापित कहाँ पर हुआ है? तो सत्रह जिलों में हुआ है। कितने जिलों में? सत्रह जिलों में, ठीक है, ये पूछा जाएगा डायरेक्ट कितने जिलों में? तो सत्रह जिलों में। नागरिक सुरक्षा संगठन कब बना था? तो उन्नीस सौ बासठ में। राज्य सुरक्षा आयोग का गठन कब हुआ? तो दो हज़ार तेरह में हुआ। राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन कब हुआ? दो हज़ार में हुआ, दो हज़ार दो में हुआ। राज्य बाल अधिकार संरक्षण कब हुआ? तो दो हज़ार बारह में हुआ। आर्थिक संभाग क्षेत्र कितने हैं हमारे यहाँ? चार हैं। नगरों एवं नगर समूहों की संख्या कितनी है? तो नौ सौ पंद्रह है, ठीक है। नगर और नगर समूह हमारे यहाँ कितने हैं? नौ सौ पंद्रह हैं। आर्थिक एवं सांख्यिकी न्याय निदेशालय उत्तर प्रदेश की नवीनतम आंकड़ों के अनुसार, ठीक है, ये डिटेल है, ठीक है, नौ सौ पंद्रह है। ग्राम पंचायतें हमारे यहाँ कितनी है? तो ग्राम पंचायतें हैं fifty nine thousand seventy three, ठीक है। ये कब के अनुसार है? इकतीस मार्च दो हज़ार सोलह के अनुसार। न्याय पंचायत हमारे यहाँ कितनी है? आठ हज़ार एक सौ पैंतीस है, ठीक है, आठ हज़ार एक सौ पैंतीस है। तहसीलें कितनी है? साढ़े तीन सौ, तीन सौ पचास। और सामुदायिक विकास खंड कितने हैं हमारे यहाँ? तो सामुदायिक विकास खंड हैं आपके हमारे यहाँ आठ सौ इक्कीस, ठीक है, कितने हैं? आठ सौ इक्कीस, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग, एक सेकेंड, हम्म, आगे देखते हैं। आठ सौ इक्कीस यहाँ तक हमने कंप्लीट कर लिया, आप देखते हैं आगे, ठीक है। नगर पंचायत हमारे यहाँ कितनी है? चार सौ अड़तीस है, कितनी है? चार सौ अड़तीस। नगर पालिका परिषद हमारे यहाँ कितनी है? एक सौ अट्ठानवे, ठीक है। नगर निगम हमारे यहाँ कितने हैं? उन्नीस हैं, ठीक है। अयोध्या व एवं मथुरा वृंदावन नगर नगर निगम वर्ष दो हज़ार सत्रह में स्थापित हुआ, ठीक है। तो ये लास्ट में बने हैं तो इनको हमें याद रखना है, ठीक है। नगर निगम लास्ट में कौन कौन से बने हैं? एक तो अयोध्या बना है और एक मथुरा वृंदावन विकास नगर नगर निगम बन गया, ठीक है। अब आगे देखते हैं कुल ग्राम, टोटल गांव हमारे यहाँ कितने हैं? तो एक लाख छः हज़ार सात सौ चौहत्तर, एक लाख छः हज़ार सात सौ चौहत्तर। आबाद गांव कितने हैं, मतलब जिनमें आबादी रहती है, ठीक है, तो वो है हमारे यहाँ सतानवे हज़ार आठ सौ चौदह। कितने हैं? सतानवे हज़ार आठ सौ चौदह। आगे देखें जलवायु, हमारे यहाँ की जलवायु कैसी है यूपी की? तो शीतकाल में, शीतकाल जो सर्दी पड़ती है हमारे यहाँ अक्टूबर से फरवरी तक चलती है सर्दी। वर्षा का मौसम रहता है मध्य जून, मतलब जून के बीच में शुरू हो जाता है, सितंबर तक चलता है। और गर्मी जो रहती है मार्च से लेकर के मध्य जून तक रहती है। तीन मौसम रहते हैं हमारे यहाँ मोस्टली। सबसे कम वर्षा वाला जनपद, सबसे कम वर्षा कहाँ होती है? तो वो होती है आपकी मथुरा में, ठीक है, चौवन सेंटीमीटर तक होती है, सबसे कम वर्षा वहीं होती है।
सबसे अधिक वर्षा वाला जनपद कौन सा है? तो वो है आपका गोरखपुर, एक सौ चौरासी सेंटीमीटर के आसपास लगभग इसमें वर्षा होती है, ठीक है। मथुरा में वर्षा इसलिए होती है क्योंकि मथुरा बिल्कुल साइड में है, कोने पर है, ठीक है। आपका अगर मैप में देखेंगे तो बिल्कुल इस हाथ पर पड़ता है, ठीक है। आपके क्या नाम है, पश्चिम, पश्चिमी हाथ पर पड़ेगा, ठीक है, पूरा पश्चिम, ठीक है, पश्चिम की तरफ पड़ेगा पूरा। तो जो बारिश आती है पश्चिम बंगाल से होती हुई आती है, तो इसलिए आपकी लास्ट में जाकर बहुत कम वर्षा रह जाती है। इस तरह से याद रखिए, ज्योग्राफी का क्वेश्चन है। चलिए आगे चलते हैं, ठीक है, आगे देखते हैं। यहाँ तक हमने कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। अब देखिए इसमें इंपॉर्टेंट बांध की बात करेंगे हम लोग, ठीक है। अब देखिए इसमें इंपॉर्टेंट बांध है, आपको क्या है वीडियो पॉज कर करके लिख लेना है या याद कर लेना, आपको जैसे सही लगे वो करना है, ठीक है। तो ये बांध के नाम मैं रीड कर रहा हूँ, आप समझिए थोड़ा सा। रिहिंद बांध, तो रिहिंद बांध आपका गोविंद बल्लभ पंत, गोविंद बल्लभ पंत सागर बांध 1961 में बना था, ठीक है। ये कौन सी नदी पर है? आपका रिहिंद नदी पर है, ठीक है। इसके निकट में जो नगर है, जो शहर है, वो कौन सा है? पीपरी सोनभद्र है। कौन सा है? पीपरी सोनभद्र है। माता टीला रानी लक्ष्मीबाई बांध, ठीक है, माता टीला रानी लक्ष्मीबाई बांध उन्नीस सौ अट्ठावन में बना। कब बना है? उन्नीस सौ अट्ठावन पे। ये कौन सी नदी पर? बेतवा नदी पर है। ये इसके पास में कौन सा शहर है आपका? ललितपुर शहर है। कौन सा शहर है? ललितपुर शहर है। मूसा कहंद, मूसा कहंद बांध, ये कौन सी नदी पर है आपका? कर्मनाशा नदी पर। बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, ठीक है, कर्मनाशा नदी पर है। इसके निकट जो शहर है आपका वो कौन सा है? चंदौली है। कौन सा है? चंदौली है। मेजा जलाशय बांध, ठीक है, इसका काम चल रहा है। मेजा जलाशय बांध ये आपका बेलन नदी पर है, ये आपका मिर्जापुर नगर इसके पास में है। कन्हार बांध, ठीक है, ये भी आपका कन्हार नदी, कन्हार नदी पर है और दुद्धी मतलब कि सोनभद्र के पास में है, ठीक है। अब है जिरगो जलाशय बांध उन्नीस सौ अट्ठावन बना था, तो ये कौन सी नदी पर है? जिरगो नदी पर है और ये कहाँ पर है आपका? मिर्जापुर में। सरयू बांध, तो सरयू बांध सरयू नदी पर है और ये बहराइच में है। मोहदा बांध ये आपका बिरमा नदी पर है और ये हमीरपुर इसके पास में है। बाण सागर बांध ये इंपॉर्टेंट है आपको बहुत, ठीक है, इंपॉर्टेंट सारे ही हैं, ज़्यादा नहीं है इसमें, ठीक है। बाण सागर बांध ये सोन नदी पर है और ये शहर डोल मध्य प्रदेश में है, ठीक है। पथ रई बांध, पथरई बांध आपका पथरई नदी पर है, ये झांसी के पास है। राजघाट बांध, राजघाट बांध आपका बेतवा नदी पर और ये ललितपुर में है। अर्जुन बांध ये आपका अर्जुन नदी पर है और ये आपका महोबा के पास है, ठीक है। ये इसमें इंपॉर्टेंट्स बातें इसमें हो गई हैं, ठीक है। इसमें ये भी पूछा जा सकता है कि सबसे ऊंचा बांध कौन सा, तो माता टीला रानी लक्ष्मीबाई बांध जो आपका बेतवा नदी पर ललितपुर में है और ये आपका इक्यावन, नाइन्टी वन जो है इसकी हाइट है। कितनी हाइट है? नाइन्टी वन इसकी हाइट है। चलिए आगे देखते हैं।
आगे इसमें क्या है, नदियों के किनारे अवस्थित प्रमुख शहर, ये इंपॉर्टेंट है, ये डायरेक्ट कभी कभार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो देखिए आप यहाँ इधर फोकस करिए नदियों के तट, ठीक है। तो नदी आपकी कौन सी है, गंगा नदी है, ठीक है। अब गंगा नदी के किनारे ये आपके सारे शहर बसे हुए हैं, ठीक है। पढ़ रहा हूँ मैं one by one. Sherpur, Ballia, Ghazipur शहर, सैदपुर, गाजी, वाराणसी, मिर्जापुर, सिरसा, प्रयागराज, श्रृंगवेश्वर, प्रयागराज, काला कालांकाकर, प्रतापगढ़, डल डलमऊ, रायबरेली, बक्सर, उन्नाव, कानपुर, बिठूर, कानपुर, बिल्लौर, कानपुर, फतेहपुर, फतेहगढ़, फर्रुखाबाद, कछला घाट, बदायूं, अनूपशहर, बुलंदशहर, मुगड़, मुक्तेश्वर, हापुड़ आदि ये जो है छब्बीस नगर इसमें बसे हुए हैं गंगा नदी के किनारे, ठीक है। अब है रामगंगा, दूसरी नदी कौन सी है आपकी, रामगंगा के किनारे, तो मुरादाबाद और बरेली बसे हुए हैं, ठीक है। राप्ती, ठीक है, कौन सी है, राप्ती के किनारे कौन कौन से हैं, गोरखपुर और देवरिया बसे हुए हैं, ठीक है। आगे है सरयू नदी, सरयू नदी का है अयोध्या, गोला और बरहलगंज, बरहज है, ठीक है। गोमती नदी पर कौन कौन से बसे हुए हैं, जौनपुर, सुल्तानपुर और लखनऊ। सोन नदी पर कौन कौन से बसे हुए हैं, सोनभद्र बसा हुआ है, ठीक है। मंदाकिनी नदी के किनारे कौन कौन सा बसा हुआ है, चित्रकूट बसा हुआ है। बेतवा नदी के किनारे कौन बसा हुआ है, हमीरपुर बसा हुआ है। राम रामगंगा नदी के किनारे कौन बसा हुआ है, मुरादाबाद बसा हुआ है। और है हिंडन नदी के किनारे कौन बसा हुआ है, गाजियाबाद, नोएडा और ग्रेटर नोएडा। और लास्ट है आपका गंगा नदी के किनारे कौन बसा हुआ, वाराणसी नगर आपका पूरा बसा हुआ है गंगा नदी के किनारे, ठीक है। ये हमने शहर देख लिए, चलिए आगे चलते हैं हम लोग, ठीक है। प्रमुख झीलें देखेंगे यूपी की हम लोग। इसमें देखिए यूपी की झीलें दे रखी हैं, तो आपकी है पार्वती एवं अर्गा ताल, ठीक है, पहली झील है। तो ये आपकी झील बसी हुई जो है गोंडा जिले में है। कौन से जिले में, गोंडा में। प्रयाग झील बहराइच में, बड़ा ताल शाहजहाँपुर में, ठीक है। नवाबगंज झील या कुंद्रा समुद्र उन्नाव में है। रामगढ़ ताल ये आपकी गोरखपुर में है। गोविंद बल्लभ पंत सागर कृत्रिम झील ये आपकी सोनभद्र में है। बरिखा झील ये आपकी संत कबीर नगर में है। राजा बांध, राजा बांध ये आपका सुल्तानपुर में है। राधा व श्याम कुंड या मानसी गंगा कुंड ये आपका गोवर्धन मथुरा में है। अलवारा झील विदेशी पक्षियों का आगमन यहाँ पर होता है, ये कौशाम्बी में है। देवरिया ताल कन्नौज में है। बल हपारा ये कानपुर में है। कुंद्रा समुद्रम ये उन्नाव में है। कीठम ताल ये आपकी आगरा के पास में है। कोलिका कुंड या कुंड कृष्ण कुंड ये आपका कोलिका वन मथुरा, कोलिका वन मथुरा में है। सीता कुंड या भरत कुंड ये आपकी अयोध्या में है, ठीक है। इस तरह से ये आपकी कंप्लीट हमने सभी झील ये कर ली। अभी और हैं झील, सॉरी अभी और झील है, नीचे देखते हैं कौन कौन सी हैं। एक सेकेंड, हम्म, ये है आपकी, ये झील और हैं, इतनी झीलें हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं।
एक सेकेंड, हम्म हम्म देखिए, हाँ, लोधी एवं भोजपुर ताल ये आपका सुल्तानपुर में है। आधी ताल ये आपका वाराणसी में है। करेला एवं इजौला झील ये आपका लखनऊ में है। देखो जी, इतना ज़्यादा याद नहीं हो सकता किसी को भी, पर क्या करना है कि आपको थोड़ा थोड़ा करके याद करना है, ठीक है। कंप्लीट नहीं, हमने थोड़ा सा पढ़ लिया, फिर कल फिर देख लिया, फिर थोड़ा सा याद कर लिया, इस तरह से। और या फिर दो तीन बार रिवाइज करेंगे तो आपको ये याद रहेगा कि ये उस एरिए में है। मैप रखिए, मैप से आप याद रख पाएंगे। मोती गौर झील ये आपकी रामपुर में है। भगेताल बिसथैलाल रायबरेली में है। नौ झील आपकी मथुरा में है। टांडा दरी ताल ये आपकी मिर्जापुर में है। मदर सागर ये आपकी महोबा में है। सिसरी जलाशय ये आपका मिर्जापुर में है। जिरगो जलाशय ये आपका मिर्जापुर में है। लीलौर लीलौर झील ये आपकी बरेली में है। मोराय ताल ये आपकी फतेहपुर में है। दखल झील ये आपकी फैजाबाद में है। फुल्लर झील ये आपकी पीलीभीत में है। बेती, अजगरा और नाइया झील ये आपकी प्रतापगढ़ में है। बरुआ सागर और भसनेह ये आपकी झांसी में है। लक्ष्मी ताल ये आपकी झांसी में है। इधर की तरफ देखते हैं, सीताकुंड चक्रकुंड ये आपकी सीतापुर में है। भीला झील इटावा में है। दरह दहर झील या भिजवान झील ये दोनों जो है आपकी हरदोई में है। फुल्लर या गोमत ताल ये आपका कहाँ पर है? पीलीभीत में है। मदन सागर महोबा में, सागर ताल बदायूं में, दरवन झील फैजाबाद में है। औंधी ताल वाराणसी में है। शेखा झील राष्ट्रीय पक्षी विहार के रूप में इसे बनाया गया है, ठीक है, तो ये आपकी अलीगढ़ में है। रामताल मेरठ में, शुक्रताल मुजफ्फरनगर में है। मोती और गौर झील रामपुर में, सुरहा ताल ये आपका बलिया में है। ठे ठिठौरा झील या मे यार मे सॉरी मोराय मोराय ताल फतेहपुर में है। लिलौर झील बरेली में है। भोगे ताल या बैसाथा ताल ये आपकी रायबरेली में। ये कंप्लीट सारी झीलें हो गई हैं, ठीक है। एक दो बार रीड करेंगे आपको याद रहेगा, चाहे तो वीडियो को दस बीस सेकंड पीछे करके दो तीन बार देख लीजिए इसे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं हम लोग, सिंचाई परियोजना देख लेते हैं हम लोग। सिंचाई परियोजना में क्या क्या है हमारा, चलिए देखिए। अब ये इसमें परियोजना दे रखी है, इधर ये परियोजना कहाँ से शुरू की गई है, किस नदी पर है, किस नदी से संबंधित और कौन कौन से जिले इससे लाभान्वित होती है, ठीक है। चलिए वन बाई वन देखते हैं। पहला है निचली गंगा नहर, इसका जो उद्गम है या ये बनाई गई है नरोरा में बनाई गई है, ठीक है। कहाँ बनाई गई है? नरोरा बुलंदशहर में बनाई गई है गंगा नदी पर, ठीक है। इससे लाभान्वित जिले हैं बुलंदशहर, अलीगढ़, एटा, मैनपुरी, फिरोजाबाद, कानपुर, फतेहपुर, प्रयागराज, ठीक है। अब है मध्य गंगा नहर, ये बिजनौर में बनाई गई है और ये इस पर, ये किस नदी पर है? गंगा नदी पर। ये भी इससे लाभान्वित जिले हैं बुलंदशहर, गाजियाबाद, मथुरा, हाथरस और फिरोजाबाद। तीसरी है अगली ऊपरी गंगा नहर, ये आपकी हरिद्वार में बनाई गई है और ये जो है गंगा के दाहिने, मतलब गंगा नदी के दाहिने पर बनाई गई है। इससे लाभान्वित जिले हैं सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, मेरठ, बुलंदशहर, मथुरा, अलीगढ़, एटा, फिरोजाबाद, इटावा, मैनपुरी, कानपुर और फतेहपुर। ये सब इससे लाभान्वित हैं। चलिए आगे चलते हैं। पूर्वी यमुना नहर, पूर्वी यमुना नहर जो है ये फैजाबाद या फिर सहारनपुर में बनाई गई है और ये जो है यमुना नदी पर बनी हुई है, ठीक है। सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, मेरठ, गाजियाबाद और दिल्ली इससे होने वाले लाभान्वित होने वाले शहर हैं। फिर देखते हैं आगे रामगंगा नहर, रामगंगा नहर कालागढ़ पौड़ी या फिर रामगंगा नदी पर बनाई गई है। इससे लाभान्वित जिले हैं बिजनौर, अमरोहा, मुरादाबाद और रामपुर, ठीक है। इससे लाभान्वित होने वाले जिले हैं बिजनौर, अमरोहा, मुरादाबाद और रामपुर। आगरा नहर ये ओखला दिल्ली के पास है और ये यमुना नदी पर बनाया गया है। इससे लाभान्वित जिले हैं दिल्ली, गुरुग्राम, भरतपुर, मथुरा और आगरा। शारदा नहर, शारदा नहर से बनवासा नेपाल सीमा पर है और इस ये जो है शारदा नदी पर बनाई गई है। इससे लाभान्वित जिले हैं पीलीभीत, बरेली, शाहजहाँपुर, लखीमपुर, सीतापुर, हरदोई, बाराबंकी, उन्नाव, लखनऊ, रायबरेली, प्रतापगढ़, सुल्तानपुर और प्रयागराज। अब सरयू नदी, सरयू नदी जो है कतरनिया या बहराइच, कतरनिया बहराइच में बनी हुई है और ये घाघरा नदी पर है। इससे लाभान्वित जिले हैं बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, गोंडा, बस्ती, गोरखपुर और महाराजगंज। ये सब इससे लाभान्वित होने वाले जिले हैं। घाघरा नदी, घाघरा नदी जो है मिर्जापुर पर में बनाई गई है और ये घाघरा नदी पर बनाई गई है, ठीक है। किस नदी पर? घाघरा नदी पर बनाई गई है। इससे लाभान्वित जिले हैं सोनभद्र और मिर्जापुर। बेतवा नहर पीरा पीराछा नदी पर बनाई गई है, सॉरी पीराछा में झांसी में बनाई गई है और ये बेतवा नदी पर बनाई गई है। इससे लाभान्वित जिले हैं झांसी, हमीरपुर और जालौन। केन नहर, केन नहर पन्ना मध्य प्रदेश में बनाई गई है और ये केन नदी पर बनी है और ये जो है लाभान्वित जिले हैं इससे बांध, ठीक है। गंडक नहर, गंडक नहर नेपाल में बनाई गई है और बूढ़ी गंडक, बूढ़ी गंडक नदी पर बनी हुई है। इससे लाभान्वित जिले हैं गोरखपुर, कुशीनगर, महाराजगंज और देवरिया। ये इससे लाभान्वित जिले हैं, ठीक है। आगे देखते हैं हम लोग।
आगे देखते हैं, यहाँ तक देख ले गंडक तक। अब देखिए रानी लक्ष्मीबाई बांध नहर, रानी लक्ष्मीबाई बांध नहर, तो ये माता टीला नदी, माता टीला या ललितपुर में बनाई गई है और ये बेतवा नदी पर बनी हुई है, ठीक है। इससे लाभान्वित होने वाले जिले हैं हमीरपुर, जालौन, झांसी और ललितपुर। रिंद घाटी योजना नहर, ये आपकी पीपरी, पीपरी सोनभद्र में है, ठीक है। कहाँ पर है? पीपरी सोनभद्र में है और रिंद बांध पर बनाई गई है, ठीक है, रिंद नदी पर बनाई गई है। इससे लाभान्वित जिले हैं मिर्जापुर, सोनभद्र, वाराणसी और प्रयागराज। राजघाट नहर, राजघाट नहर आपकी जो बनाई गई है वो ललितपुर में बनी है और बेतवा नदी पर बनी है। ललितपुर, झांसी, हमीरपुर और जालौन इससे लाभान्वित जिले हैं। बाणसागर नहर, बाणसागर नहर आपकी शहडोल मध्य प्रदेश में बनी हुई है और इस ये जो है सोन नदी पर बनी हुई है। इससे लाभान्वित जिले हैं मिर्जापुर, सोनभद्र, चंदौली और प्रयागराज। धसान नहर, धसान नहर ये जो है आपकी झांसी में बनी हुई है और बेतवा नदी पर। इससे लाभान्वित जिले हैं झांसी और हमीरपुर। आगे देखें हम लोग बेलन टोस नहर, बेलन टोस नहर आपकी रीवा में बनी हुई है बेलन नदी पर और इससे लाभान्वित जिला है प्रयागराज। बाण गंगा बैराज नहर ये आपकी शोह शोहरतगढ़, शोहरतगढ़ मतलब कि सिद्धार्थनगर में है और ये बाण गंगा नदी पर बनी हुई है। ये जो है लाभान्वित जिले हैं इससे सिद्धार्थनगर और बस्ती। नौगढ़ बांध नहर, नौगढ़ बांध नहर गाजीपुर में है और ये आपकी कर्मनाशा नदी पर बनी हुई है। ये आपका चंदौली गाजीपुर में है, ठीक है, चंदौली गाजीपुर में है। और आगे देखते हैं इसकी इम्पोर्ट और इम्पोर्टेंट क्या क्या है इसमें, ठीक है। ये और योजना, ये और नदियाँ, वो बांध और लाभान्वित जिले हैं। देखिए मेजा जलाशय नहर, ये आपका मेजा प्रयागराज में है और बेलन नदी पर, इससे लाभान्वित जिले हैं प्रयागराज और मिर्जापुर। चंद्रप्रभा बांध नहर, ये चकिया या चंदौली चंद्रप्रभा में है, चंदौली नदी पर। अर्जुन बांध नहर, ये चरखारी हमीरपुर अर्जुन में है और ये हमीरपुर में है। मध मोदहा बांध नहर, ये हमीरपुर बिरदा बिरमा में है, हमीरपुर में। एहरोरा बांध नहर, एहरोरा वाराणसी गड्डई में है, वाराणसी मिर्जापुर में है। नगवा बांध नहर, ये आपका नगवा में है और कर्मनाशा नदी पर। इससे लाभान्वित जिले हैं मिर्जापुर और सोनभद्र, ठीक है। चलिए ललितपुर नहर बांध नहर, ये ललितपुर में है और शहजाद नदी पर है। ये ललितपुर, झांसी, जौनपुर और हमीरपुर इससे लाभान्वित जिले हैं। हमीरपुर नहर हमीरपुर में है और यमुना नदी पर। हमीरपुर, जालौन और झांसी इससे लाभान्वित जिले हैं। कहोद नहर ये झांसी में है, बेतवा नदी पर। झांसी और जालौन इससे लाभान्वित जिले हैं। कोराह बांध नहर ये हमीरपुर में है, हमीरपुर इससे लाभान्वित जिला है। उर्मिल बांध नहर ये महोबा में है, ये महो, ये महोबा नदी में, महोबा में है और महोबा इससे लाभान्वित जिला है। उटारी बांध ललितपुर उटारी में है और ललितपुर ही इससे लाभान्वित होने वाला जिला है, ठीक है। ये हमने इम्पोर्टेंट ये चीज़ें फैक्ट्स देखे, बांध देखे, ठीक है। चलिए अब आगे देखेंगे हम उत्तर प्रदेश में के राज्यपालों के बारे में, ठीक है। उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर के अब तक कौन कौन से राज्यपाल हमारे राज्य में आए हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं। इसमें आपको सभी याद नहीं करने, ठीक है। जो सबसे पहले थे वो याद करने, क्योंकि पूरी सीरीज आपको याद नहीं करनी, सबसे पहले वाले और जो वर्तमान में है वो याद करने। तो सबसे पहले आपका जो राज्यपाल थे तो वो कौन थे? सरोजनी नायडू, श्रीमती सरोजनी नायडू। ये कब से कब तक रही थी? तो उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर के उन्नीस सौ उनचास तक रही थी। कब रही थी? उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर उन्नीस सौ उनचास तक रही थी, ठीक है। और लास्ट में कौन रहा है? लास्ट में आपकी रही हैं आपकी श्रीमती आनंदीबेन पटेल। कौन रही हैं? श्रीमती आनंदीबेन पटेल रही हैं, ठीक है। जुलाई 2019 से लेकर वर्तमान तक अब ये चल रही हैं, ठीक है। अगर पेपर के पॉइंट टाइम पर चेंज हो जाते हैं तो उसके अकॉर्डिंग हम बात करेंगे, ठीक है। अभी पेपर की डेट डिसाइड नहीं है, ठीक है। और करंट का ये क्वेश्चन बन जाता है कि वर्तमान में राष्ट्र राज्यपाल कौन है, तो उसके अकॉर्डिंग बात चलेगी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, आगे देखें इसमें। अब देखिए इसमें मुख्यमंत्रियों के कार्यकाल दे रखे हैं, वही सेम सबसे पहले वाले और सबसे लास्ट वाले, ठीक है। एक क्वेश्चन ये कभी कभार बना सकता है कि सबसे ज़्यादा कार्यकाल किसका रहा, तो आपको मैं पूरी टेबल में दिखा रहा हूँ, तो आप खुद ऐसे क्वेश्चन को खुद भी निकाला करिए, ठीक है, तभी आपकी स्टडी मजबूत बनेगी, ठीक है। तो सबसे पहले मुख्यमंत्री थे आपके गोविंद बल्लभ पंत जी, ये बने थे एक अप्रैल उन्नीस सौ छियालीस से लेकर सत्ताईस दिसंबर उन्नीस सौ चौवन तक। कब से कब तक बने थे? एक अप्रैल एक अप्रैल उन्नीस सौ छियालीस से लेकर के सत्ताईस दिसंबर उन्नीस सौ चौवन तक रहे थे, ठीक है। कितना लंबा कार्यकाल हो गया, चार साल ये और चार साल ये, तो चार और चार आठ साल करीब ये रहे थे मुख्यमंत्री, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। और वर्तमान में आपको पता ही है योगी आदित्यनाथ जी हमारे वर्तमान में हैं, ठीक है, ये तो आपको सभी को पता होगा, ठीक है। देखिए बत्तीस मुख्यमंत्री हो चुके हैं, योगी आदित्य आदित्यनाथ योगी जी हमारे वर्तमान में मुख्यमंत्री चल रहे हैं। और अभी भी हमारी जो लोक विधानसभा के चुनाव हुए तो उसमें भी हमारी इन्हीं की पार्टी ही विजय हुई है। अब मुख्यमंत्री कौन बनता है, कौन शपथ लेता है, ये हमें पता पड़ेगा अभी, ठीक है। अब देखिए इस पेज में और क्या क्या दे रखा है, एक मिनट, अब इसमें नीचे चलिए। पहले तो देखो ये देखा है प्रदेश में फसल चक्र, ठीक है। तो प्रदेश में फसल चक्र के अकॉर्डिंग बात करें हम लोग, ये फसल चक्र है, ठीक है। तो देखिए इसमें एक वर्ष, दो वर्ष और तीन वर्ष की बात चलती है। देखो एक वर्ष में कौन कौन से होते हैं, धान और मसूर। धान करेंगे और मसूर करेंगे तो वो एक वर्ष में कंप्लीट हो जाता है। ज्वार, अरहर और गेहूं करेंगे तो वो दो वर्ष में कंप्लीट होगा। धान और मटर करेंगे तो वो एक वर्ष में होगा। धान या मक्का, धान के साथ मक, धान कर लो या मक्का कर लो और उसके साथ में गेहूं, तो भी वो एक वर्ष में रहेगा। मतलब मक्का करो या गेहूं करो या धान करो या गेहूं, तो एक वर्ष है। धान, गेहूं और सरसों तो वो एक वर्ष है। धान और जौ वो भी एक वर्ष है। गन्ना, पेड़ी, हरी खाद, ठीक है, ये करें तो वो तीन वर्ष का है। ये फसल चक्र हो गया, ठीक है। आगे देखते हैं हम लोग, इस साइड में ये इधर का साइड में दे रखा है पेज, ठीक है, इसको देखते हैं। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में फसल चक्र है। अब पश्चिमी उत्तर प्रदेश में फसल चक्र देखें तो मक्का ये है पश्चिमी उत्तर प्रदेश का, ठीक है। मक्का, आलू, प्याज ये भी एक वर्ष का है। मक्का, आलू, गेहूं ये दो वर्ष का है। धान, गेहूं, जौ ये एक वर्ष का है। ज्वार, गेहूं ये एक वर्ष का है। आलू, मक्का, आलू और गन्ना ये भी एक वर्ष का है, ठीक है।
ये बात समझ में आई होगी। चलिए आगे देखते हैं। इसको आपको मैं और बड़ा जूम कर दूँ तो आपको और अच्छा सा रहेगा, ठीक है। अब सही है, ठीक है। अब देखिए इसको, बुंदेलखंड में फसल चक्र कैसा रहता है? तो बुंदेलखंड में फसल चक्र रहता है ज्वार और अरहर एक वर्षीय रहता है, ज्वार और चना एक वर्षीय रहता है, ज्वार अरहर पतरी गेहूं ये तीन वर्षीय रहता है, तिल अलसी कौन दो चना ये एक वर्षीय रहता है, ज्वार और जौ ये एक वर्षीय रहता है। तो देखो मैं बताऊं आपको कि तीन वर्ष वाले और एक वर्ष वाले याद करने की कोशिश करिए, वो अक्सर करके पेपर में बन सकता है, ठीक है। और पेपर वाला तो कुछ भी पूछ सकता है, आपको याद तो सब कुछ होना चाहिए, ठीक है। ये तो सिंपल सी बात है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग, ठीक है। प्रमुख उद्योग एवं अवस्थित अवस्थियाँ हैं, ठीक है। कहाँ पर कौन सा उद्योग चलता है तो ये आपको बताना है, मतलब कि कौन से उद्योग किससे रिलेटेड है तो ये सब हमें देखना है, ठीक है। उद्योग कौन कौन से हैं, उद्योग और उनकी स्थिति निम्नलिखित है। चलिए आगे देखते हैं, इसको ऊपर कर देते हैं थोड़ा सा। हाँ, अब देखिए सीमेंट उद्योग आपका दादरी, चुनार, चुर्क और डाला, ठीक है, ये सब में चलता है। ताला उद्योग या हार्डवेयर तो ये अलीगढ़ में है। मिट्टी के बर्तन चिनहट में है। प्लाईवुड उद्योग सीतापुर और नजी नजीबाबाद में है। सिगरेट निर्माण उद्योग ये आपका सहारनपुर और गाजियाबाद में है। लोहे का बाट उद्योग ये आपका सहारनपुर आगरा में है। धातु पात्र, धातु के बर्तन और दिया सलाई उद्योग ये आपका मुरादाबाद में। पीतल के बर्तन ये आपका मुरादाबाद में है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग, पीतल के बर्तन के बाद आगे देखते हैं। हाँ, अब देखिए खेल का सामान कैंची उद्योग ये आपका मेरठ में है। कालीन ये आपका मिर्जापुर, भदोही और सोनभद्र में है। चमड़े का सामान कृत्रिम अंग ये निर्माण बनाए जाते हैं, ये कानपुर में है। बिंदी आपकी बलिया में बनाई जाती है। कागज और लुगदी मतलब कागज से रिलेटेड सारा काम, नक्काशी घंटी उद्योग ये आपका सहारनपुर और नगीना में है। चिकन का उद्योग, ठीक है, चिकन का काम, जामदानी, जरदोजी ये सब आपका लखनऊ में है। लकड़ी के खिलौने, रेशम का उद्योग ये आपका वाराणसी में है, ठीक है। यहाँ तक देख लिया हमने। आगे देखते हैं चमड़ा उद्योग ये आपका आगरा और कानपुर में है। चमड़ा उद्योग आपका कहाँ पर है? आगरा और कानपुर में है। इत्र एवं तेल कन्नौज में है। दरी आपका सीतापुर में है। दिया सलाई उद्योग, कत्था उद्योग ये आपका बरेली में है। ताशकशी ये मैनपुरी में है। टेरो कोटा ये गोरखपुर में है। पीतल की मूर्तियां और पेंटिंग्स उद्योग ये आपका मथुरा में है। एल्युमिनियम उद्योग रेणु रेणुकूट कूट ये मतलब कि सोनभद्र में है। चाकू और कैंची आपका ये रामपुर में है, ठीक है। ये उद्योग हो गए आपके, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, ठीक है। इस पेज पे आ जाएंगे हम।
ये उद्योग चल रहे हैं आपके, ठीक है। थोड़ा और बड़ा कर देते हैं जिससे कि आपको और विजिबल रहे, अच्छे से दिखे। चलिए अब देखिए, कांच के सामान एवं चूड़ियाँ फिरोजाबाद में है, ताले अलीगढ़ में है, बेंत या फर्नीचर उद्योग बरेली, आगरा, प्रयागराज, पीलीभीत में है, मूड़ा उद्योग या गढ़मुक्तेश्वर में है, लकड़ी की शिल्प ये बरेली में है, रायबरेली रायबरेली में है, प्रेशर कुकर जौनपुर में है, सॉफ्टवेयर एवं सूचना प्रौद्योगिकी नोएडा में है, काष्ठ पदुका, ठीक है, लकड़ी की मतलब जो पादुका मतलब लकड़ी की चप्पलें कह सकते हैं, खड़ाऊ पीलीभीत में बनती हैं आपकी। इस्पात उद्योग आपका गाजियाबाद और अलीगढ़ में है, ठीक है। चलिए देखते हैं आगे, ये हो गया आपका। अब देखते हैं ग्रेनाइट, ग्रेनाइट खनन उद्योग आपका ललितपुर में है। ये एक सेकेंड, कहाँ गया, इस्पात तक हो गया ना आपका। चलिए चलिए देखिए, हाँ, ग्रेनाइट उद्योग आपका गाजियाबाद, अलीगढ़ और मुजफ्फरनगर में हो गया। ग्रेनाइट इस्पात, सॉरी इस्पात वाला, ग्रेनाइट खनन जो है आपका ललितपुर में है। दरी निर्माण उद्योग आपका बरेली, आगरा, अलीगढ़ में है। इटावा, मिर्जापुर और शाहजहाँपुर में है। पत्थर के खिलौने आपके चित्रकूट में बनते हैं। खाद्य प्रसंस्करण मतलब कि आलू के उत्पाद, खाने की चीज़ें इटावा में बनती हैं। डेयरी उत्पाद आपके हरदोई में है। हब एवं एक्सल शामली में है, ठीक है, एक्सेल शामली में बनते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। संगीत वाद्य यंत्र अमरोहा में है। फल प्रसंस्करण मतलब कि केला कौशाम्बी, आंवला से संबंधित उद्योग प्रतापगढ़ में है। ब्लैक पॉटर उद्योग आजमगढ़ में, आभूषण उद्योग वाराणसी, कानपुर और नगर में है। ऑटोमोबाइल उद्योग गौतम बुद्ध नगर, गाजियाबाद और लखनऊ में है। एशिंग प्रोसेसिंग, ठीक है, हाथरस में है, ठीक है। पर्यटन उद्योग, पर्यटन एवं कलात्मक संगमरमर और क्या नाम है, संगमरमर की वस्तुएं कहाँ बनती हैं आपकी? आगरा में बनती हैं। हाथ के हाथ के कागज, हाथ से कागज निर्माण उद्योग, हाथ से कागज कौन बना, कहाँ पर बनता है? मथुरा, कालपी, जालौन और कागजी सराय में बनता है। कंबल निर्माण उद्योग मुजफ्फरनगर, नबी नजीबाबाद और लावड़ मतलब कि मेरठ में बनता है। जरी का काम कहाँ होता है? बरेली, बदायूं और शाहजहाँपुर में बनता है और उन्नाव में, ठीक है। पर्दा कहाँ बनते हैं? गाजीपुर में। घर का फर्नीचर हापुड़ में, ठीक है। घर का फर्नीचर कहाँ बनता है? हापुड़ में बनता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, ठीक है। देखिए हापुड़ के बाद है जनजातीय शिल्प उद्योग कहाँ पर है? लखीमपुर खीरी में है। गजक रेवड़ी कहाँ बनती है? लखनऊ में ज़्यादा बनते हैं। लकड़ी व फर्नीचर उद्योग कहाँ है? बरेली, हाथरस और वाराणसी, सहारनपुर में है। मिट्टी खिलौना उद्योग कहाँ पर है? आगरा, आजमगढ़, फतेहपुर में है। ट्रांसफार्म की फैक्ट्री कहाँ पर है? झांसी में, ठीक है। चलिए इस तरफ के देख लेते हैं, इस तरफ कौन कौन से दे रखे हैं आपके।
ठीक है, चलिए देखते हैं। बिस्कुट उद्योग आपका मोदी नगर में है, बरेली। मोदी नगर कहाँ पर है आपका? बरेली में है, आगरा में, अलीगढ़ में और इलाहाबाद में। ठीक है, पेठा उद्योग कहाँ पर है आपका? आगरा, प्रयागराज में। देसी घी आपका कहाँ बनता है? औरैया में। हथकरघा बागपत में। जरी और जरदोजी कासगंज में। लकड़ी की नक्काशी बिजनौर में। ठीक है, आगे देखते हैं। सुरमा उद्योग, सुरमा उद्योग तो आपको सभी को पता हुआ, सुरमा बरेली वाला, ठीक है, गाना बना हुआ है। ठीक है, तो सुरमा उद्योग आपका कहाँ पर है? बरेली में है। कोयला खनन उद्योग सिंगरौली सोनभद्र में। इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग नोएडा, ग्रेटर नोएडा में। इंजीनियरिंग गाजियाबाद में। घंटी कहाँ बनती हैं? एटा में बनती हैं। राष्ट्रीय सांस्कृतिक संपदा संरक्षण अनुसंधान कहाँ पर है आपका? लखनऊ में है। ठीक है, अब बात करेंगे उत्तर प्रदेश के प्रमुख पार्क और सिटी के बारे में। ठीक है, उत्तर प्रदेश के प्रमुख पार्क और सिटी कहाँ पर है ये हम बात करेंगे। चलिए देखते हैं। ठीक है, पार्क फिर सिटी, किस जगह में कौन सा पार्क है। ठीक है, प्रथम निर्यात संवर्धन औद्योगिक पार्क थीम पार्क ये कहाँ पर है आपका? आगरा में। निकी निकिडा सिटी ये आपका उन्नाव और कानपुर के मध्य में है। ठीक है, उन्नाव और कानपुर के मध्य में है। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी उद्यमिता विकास पार्क, टेक्सटाइल हौजरी पार्क और साइबर सिटी ये सब कहाँ पर है आपकी? कानपुर में। Software technology park of India, electronic city ये कहाँ पर है आपका? नोएडा में। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। प्लास्टिक सिटी, प्लास्टिक सिटी आपकी कहाँ है? देवरियापुर औरैयाबाद में, औरैया में है। टेक्सटाइल और एवं हौजरी पार्क या साइबर सिटी ये कहाँ पर है आपका? कानपुर में है। निर्यातोन्मुख सॉफ्टवेयर पार्क ये आपका नोएडा और कानपुर में है। बायोटेक्नोलॉजी पार्क, एग्रो पार्क, क्षेत्रीय साइंस सिटी ये आपकी लखनऊ में है। टेक्सटाइल पार्क ये आपका वाराणसी में है। परफ्यूम पार्क ये आपका कन्नौज में है। नॉलेज पार्क ये आपका ग्रेटर नोएडा में है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं, ग्रेटर नोएडा के आगे देखते हैं क्या क्या उनसे पार्क दे रखे हैं हमें। ठीक है, ये देखिए ग्रेटर नोएडा के बाद हमें दे रखा है, कहाँ गया, हाँ, mega food park. Mega food park आपका बहेड़ी मतलब कि बरेली में है। इलेक्ट्रॉनिक्स पार्क नोएडा में है। लेदर टेक्नोलॉजी पार्क उन्नाव में है। एग्रो पार्क आपका बाराबंकी या वाराणसी में है। साइंस पार्क आपका सिडीला हरदोई में है। और ट्रोनिका सिटी या वेब सिटी ये आपकी कहाँ पर है? गाजियाबाद में। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं हम लोग। ठीक है, चलिए इसके आगे चलते हैं हम लोग। उत्तर प्रदेश के प्रमुख औद्योगिक संस्थान, इनके बारे में अब हम पढ़ेंगे। ठीक है, अब हम उत्तर प्रदेश के प्रमुख औद्योगिक संस्थान देख रहे हैं, तो इसमें थोड़ा सा जूम कर देता हूँ मैं, जिससे आपको सॉरी छोटा करना पड़ेगा क्योंकि ये पूरा बड़ा पेज है, एक ही पेज में पूरा कंप्लीट दे रखा, तो थोड़ा छोटा करके ही आपको क्लियर होगा। ठीक है, चलिए देखते हैं, ये इतना सही है। चलिए देखते हैं।
अब देखिए ललितपुर, ललितपुर में आपका क्या है? भारत एक्सप्लोसिव, ठीक है, भारत का एक्सप्लोसिव संस्थान है, ठीक है, मतलब कि बारूद का कारखाना है, ठीक है, ललितपुर में। वाराणसी में आपका क्या है? वाराणसी में आपका Indian Institute of Handloom Technology है, दीनदयाल हस्तकर हस्तकला संकुल व्यापार सुविधा केंद्र है, डीजल लोकोमोटिव पार्ट्स हैं, ठीक है, ये सब है आपका वाराणसी में। सहारनपुर में आपका क्या क्या है? स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी है। कानपुर में आपका क्या है? कंप्यूटर सहायता प्राप्त डिज़ाइन परियोजना केंद्र है, मॉडर्न बेकरीज हैं, भारतीय चमड़ा रंगाई एवं जूता संस्थान है, कृत्रिम अंग निर्माण लिमिटेड है, उत्तर प्रदेश प्रौद्योगिकी विकास निगम है, doctor Ambedkar Institute of Technology for Handicraft है, ठीक है। भदोही में आपका क्या है? भारतीय कालीन प्रौद्योगिक संस्थान है, ठीक है, ये औद्योगिक संस्थान है यहाँ पर। फिरोजाबाद में क्या है आपका? फिरोजाबाद टूंडला में आपका डीप फ्रीज मीट प्लांट है, ठीक है। मथुरा में क्या है आपका? तेल शोधन कारखाना है, ठीक है, रिफाइनरी है। लखनऊ में आपका क्या है? कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग परियोजना केंद्र है, टाटा मोटर्स ट्रंक है, ठीक है, प्लांट है, एप्ट्रॉन कैपेसिटर लिमिटेड है। सिंगरौली या सोनभद्र में क्या है? सिंगरौली कोयला खान है, ठीक है। मेरठ में आपका क्या है? भारतीय स्टील रोलिंग मिल खेल उपकरण कारखाने हैं। मोदी नगर या बरेली में क्या है आपका? कृत्रिम रबड़ फैक्ट्री है, ठीक है, कृत्रिम रबड़ फैक्ट्री है। चलिए आगे देखते हैं। अब देखिए रेणुकूट मतलब कि सोनभद्र में क्या है? हिंदुस्तान एल्युमिनियम कॉरपोरेशन हिंडॉल्को है। शाहजहाँपुर में आपका क्या है? उत्तर प्रदेश गन्ना अनुसंधान परिषद है, ठीक है। गाजीपुर में अफीम कारखाना है। रायबरेली में Indian Telephone Industries, Rajiv Gandhi Institute of Technology, rail coach factory, rail पहिया कारखाना, ये सब है। प्रयागराज, गोंडा, गोरखपुर में क्या है आपका? उर्वरक के कारखाने हैं। नरौरा बुलंदशहर में क्या है आपका? परमाणु शक्ति केंद्र है। नैनी इलाहाबाद में क्या है? भारत पंप कंप्रेशर्स लिमिटेड है। बाराबंकी में क्या है आपका? पॉलिएस्टर रेशा फैक्ट्री है। और सोनभद्र या चुर्क डाला में क्या है आपका? सीमेंट के कारखाने हैं, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। चुर्क डाला में क्या है? सीमेंट कारखाने। शंकरगढ़ प्रयागराज में क्या है आपका? लोह कणों से युक्त सिलिका बालू तैयार करने का प्रमुख कारखाना है। लखनऊ कानपुर में क्या है आपका? हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड है। झांसी में ट्रांसफार्मर बनाने के प्रमुख केंद्र हैं। मंडुआ डीह में क्या है? डीजल लोकोमोटिव वर्क्स, डीजल एवं बिजली दोनों के इंजन बनाए जाते हैं। रायबरेली नैनी में क्या है? इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्रीज है। गाजियाबाद में क्या है आपका? कपड़ा अनुसंधान केंद्र है, ठीक है। ये आपके औद्योगिक संस्थान हो गए, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग।
अब है उत्तर प्रदेश के, उत्तर प्रदेश के प्रमुख औद्योगिक विकास प्राधिकरण, ठीक है। प्राधिकरण क्या क्या है? लखनऊ औद्योगिक विकास प्राधिकरण एल I D A, ये आपका लखनऊ 2005 में बना था। यमुना एक्सप्रेस वे औद्योगिक विकास प्राधिकरण, ये आपका ग्रेटर नोएडा गौतम बुद्ध नगर 2001 में बना था, ठीक है। बृहत नवीन ओखला औद्योगिक विकास प्राधिकरण, ये आपका ग्रेटर नोएडा में है, ये उन्नीस सौ इक्यानवे में बना था। सह सतहारिया औद्योगिक विकास प्राधिकरण, ये आपका जौनपुर उन्नीस सौ नवासी में बना था। गोरखपुर औद्योगिक विकास प्राधिकरण, ये आपका गोरखपुर उन्नीस सौ अठासी में बना था। नवीन ओखला औद्योगिक विकास प्राधिकरण ग्रेटर नोएडा, ये गौतम बुद्ध नगर उन्नीस सौ छिहत्तर में बना था। भदोही औद्योगिक विकास प्राधिकरण, ये आपका भदोही में है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं इसमें और क्या-क्या हम सीख सकते हैं। एक जिला एक उत्पाद, ठीक है, ये योजना चलाई गई है मोदी के द्वारा, ठीक है। तो जो है एक जिला एक उत्पाद में हम देखेंगे किस जिले से हमारा कौन सा उत्पाद है, ठीक है। सभी जिले से कोई ना कोई उत्पाद है तो वो सब हम देखेंगे। चलिए ठीक है, थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं जिससे कि आपको और अच्छे से विजिबल रहे। चलिए ठीक है, देखिए अलीगढ़, अलीगढ़ में आपका ताले और हार्डवेयर है। औरैया में दूध प्रस दूध प्रसंस्करण मतलब देसी घी है। आजमगढ़ में काली मिट्टी की कृतियाँ बनाई जाती हैं। उद्योग अयोध्या में गुड़ बनाया जाता है। अंबेडकर नगर में वस्त्र उत्पाद बनाए जाते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग, वस्त्र उत्पाद के बाद बदायूं में, बदायूं में आपका क्या है? बदायूं में आपका जरी और जरदोजी उत्पाद बनाए जाते हैं। अमेठी में पूज उत्पाद बनाए जाते हैं। बागपत में होम फर्निशिंग, बहराइच में गेहूं, डंडल और हस्तकला उत्पाद बनाए जाते हैं। बरेली में आपका जरी जरी जर हो दोजी बनाया जाता है। बलिया में बिंदी उत्पाद है। बस्ती में काष्ठ कला है, ठीक है। आगे देखते हैं हम लोग, काष्ठ कला के बाद क्या है हमारा? बलरामपुर, बलरामपुर में आपका कालीन और दरी का काम होता है। बधी में भी कालीन और दरी का काम होता है। बादा में सजर पत्थर शिल्पकला, बिजनौर में काष्ठ कला, बाराबंकी में वस्त्र उत्पाद, बुलंदशहर में सिरेमिक उत्पाद। अब देखते जाइए आप किस जिले में रहते हैं तो कौन सा आपके यहाँ का वो है, एक जिला एक उत्पाद, ठीक है। बहुतों को पता भी नहीं होगा। चंदौली जरी जरी जरदोजी है, ठीक है। चलिए चंदौली तक हो गया हमारा, ठीक है। चंदौली के आगे देखते हैं हम लोग, चित्रकूट में क्या है? चित्रकूट में आपका लकड़ी के, के खिलौने, फर्रुखाबाद में बेट शरीर एवं आयरन फैब्रिकेशन वर्क्स बनाए जाते हैं। देवरिया में सजावट का सामान, फतेहपुर में चादर, इटावा में वस्त्र उद्योग, फिरोजाबाद में कांच के उत्पाद और एटा में घुंघरू, घंटी और पीतल के उत्पाद बनाए जाते हैं, ठीक है। एटा के बाद आगे चलते हैं हम लोग, एटा के बाद आगे देखते हैं गौतम बुद्ध नगर, गौतम बुद्ध नगर में रेडीमेड गारमेंट्स बनाए जाते हैं। Ghazipur jute wall hanging, Hapur home furnishing, Ghaziabad अभियंत्रिकी सामग्री, हरदोई हैंडलूम, गोंडा खाद्य संस्करण मतलब दालें, और हाथरस में आपका हींग, ठीक है। हाथरस आपकी किसके लिए प्रसिद्ध है? हींग के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। और देखिए गोरखपुर में टेराकोटा, जालौन में हस्त निर्माण हस्त निर्मित कला का, कागज कला, हमीरपुर में जूते, जौनपुर में ऊनी कालीन दरी, ये सब बनाई जाती है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, इस तरफ आ जाते हैं हम लोग। सैंतीस तक देख लिया ना, सैंतीस के बाद अड़तीस देखिए, ठीक है। झांसी में सॉफ्ट टॉयज़ बनाए जाते हैं। कौशाम्बी में खाद्य प्रसंस्करण केले है। कन्नौज में इत्र, कुशीनगर में केला फाइबर उत्पाद है। कानपुर देहात में एल्युमिनियम बर्तन, कानपुर नगर में चमड़ा के उत्पाद बनाए जाते हैं, ठीक है। चलिए चमड़ा उत्पाद हो गया, ठीक है। देखते जाना अपना जिला कौन सा है, क्या बनना है आपके यहाँ पे। लखीमपुर खीरी में जनजातीय शिल्प है। ललितपुर में जरो सिल्क साड़ी है। कासगंज में जरी जरी जरदोजी है। लखनऊ में चिकनकारी और जरी जराज है। महाराजगंज में फर्नीचर है। प्रयागराज में मूज उत्पाद है। मेरठ में आपका क्या है? मेरठ में आपका है, एक सेकंड में इसे हटा देता हूँ। मेरठ में आपका खेल की सामग्री है, ठीक है। मेरठ में क्या आपकी खेल की सामग्री है। चलिए मेरठ तक हो गया। मेरठ के बाद आगे देखते हैं महोबा, ठीक है। महोबा में क्या क्या है? महोबा में गौरा पत्थर है। मिर्जापुर में कालीन, मणि मैनपुरी में आपका ता, तारकशी कला, मुरादाबाद में धातु शिल्प, मथुरा में सैनिटरी फिट फिरिंग फिरिंग, ठीक है, सैनिटरी फिरिंग, मुजफ्फरनगर में गुड़, मऊ में वस्त्र उत्पाद और पीलीभीत में बांसुरी, ठीक। पीलीभीत तक हमने देख लिया, बांसुरी है पीलीभीत में। अब आगे देखते हैं प्रतापगढ़ में क्या है आपका। प्रतापगढ़ में है आंवला उत्पाद, संत कबीर नगर में ब्रास बेयर, रायबरेली में काष्ठ कला, शाहजहाँपुर में जरी जरदोजी, रामपुर में पेच वर्क के साथ एम्पिल वर्क और जरी पेच वर्क है, ठीक है। और शामली में लोह कला है। सहारनपुर में आपका लकड़ी पर नक्काशी की जाती है। श्रावस्ती में जनजातीय शिल्प, ठीक है, श्रावस्ती में जनजातीय शिल्प चलती है। ये इसका एक जिला एक उत्पाद है। और देखते हैं श्रावस्ती के आगे हम चलते हैं। श्रावस्ती के बाद है संभल। संभल में हस्तशिल्प हॉर्न अस्थि है। सिद्धार्थनगर में खाद्य प्रसंस्करण काला नमक या चादल चादल है। सीतापुर में हरी है और सोन युद्ध में कालीन, सुल्तानपुर में मूंग मूंज उत्पाद और उन्नाव में आपका जरी जरदोजी और वाराणसी में है वाराणसी रेशम साड़ी, ठीक है। ये आपके हो गए एक जिला एक उत्पाद कंप्लीट, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, एक जिला एक उत्पाद हमने कंप्लीट कर ली है। अब बात करेंगे हम उत्तर प्रदेश के प्रमुख खनिज क्षेत्र, ठीक है। उत्तर प्रदेश में कौन कौन से खनिज क्षेत्र हैं, ठीक है। इसको थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं जिससे कि आपको दिखे अच्छे से। चलिए क्लियर है? चलिए अब देखते हैं खनिज। तो देखो चूना पत्थर आपका कहाँ पर है? मिर्जापुर में है, मिर्जापुर, गुरुमान मानक नाच नाच बाबू हारी, ठीक है, और सोनभद्र में है आपका, ठीक है। तो चूना पत्थर का काम होता है। अब है डोलोमाइट, डोलोमाइट का काम कहाँ होता है? तो डोलोमाइट का काम होता है मिर्जापुर में, ठीक है। डोलोमाइट का काम कहाँ पर होता है? मिर्जापुर में, सोनभद्र में, बांदा में, ठीक है। ता, ता, तांबा, ठीक है, ये जो ब्रैकेट के अंदर दे रखा है ये भी आप रीड कर लेना, ठीक है, ठीक है। तांबा आपका सोनराई ललितपुर में है। जिप्सम आपका कहाँ पर है? झांसी हमीरपुर में है। सिल्का सैंड प्रयागराज, बारा, शंकरगढ़ और बांदा करगढ़ चित्रकूट में है, ठीक है। संगमरमर आपका मिर्जापुर और सोनभद्र में है। यूरेनियम आपका ललितपुर में मिलता है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है। यूरेनियम आपका कहाँ पर है? ललितपुर में है। बेराइट्स और एंडालूसाइट ये मिर्जापुर और सोनभद्र में है। हीरा आपका बांदा जिले में में कम मात्रा में और मिर्जापुर में जंगली क्षेत्रों में मिलता है। कोयला आपका सोनभद्र के निचले गोंडवाना क्षेत्र में और मिर्जापुर जिले के संगरौली में है। एस्बेस्टस मिर्जापुर में है आपका, ठीक है। रॉक फॉस्फेट बांदा में है आपका और एडोलूसाइट ये आपका मिर्जापुर में है, ठीक है। आगे देखते हैं हम लोग। पाइराइट्स ये भी आपका मिर्जापुर में है। शेलखड़ी ये हमीरपुर और झांसी में है। पायरोफ्री लाइट्स या डायोस्पर ये आपका झांसी, हमीरपुर और ललितपुर और महोबा में है। बालू मोरम ये आपका जालौन, फतेहपुर, हमीरपुर, बांदा, चित्रकूट, झांसी में है। ग्रेनाइट और डायमेशन स्टोन ये आपका ललितपुर में है। बेसमेल्टस ये आपका बांदा में है, ठीक है। ये आपके ज़िले हैं, इन इन ज़िलों में आपकी ये ये चीज़ें मिलती हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। उत्तर प्रदेश से गुजरने वाले प्रमुख राष्ट्रीय राजमार्ग, ठीक है, कौन सा राजमार्ग किधर की तरफ से चल रहा है, ठीक है, और इसका नम, नाम क्या है, मतलब राष्ट्रीय मार्ग का नंबर होता है तो नाम क्या है, पुराना कौन सा था और नया कौन सा बन गया है, ठीक है। चलिए देखते हैं इसके बारे में। ये है कंप्लीट, इतने फैक्ट्स हमें देखने पड़ेंगे, थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, ये देखिए। अब देखिए, चलिए, हम्म, ये आपको समझना है। देखिए ये वर्तमान में ये नवीन, नवीन राजमार्ग ये है, पुराना नाम ये था इसका, और ये कहाँ से कहाँ तक है और इसकी लंबाई कितनी है, ठीक है, ये कंप्लीट दे रखा है। अब देखते हैं, इनको पढ़ लेते हैं। राष्ट्रीय राजमार्ग जो अब वर्तमान में नौ हो गया, उसका पुराना नाम था दो, ठीक है। ये जो है आपका दिल्ली, मथुरा, आगरा, टूंडला, फिरोजाबाद, कोहाबाद, कानपुर, फतेहपुर, प्रयागराज, वाराणसी और कोलकाता तक जाता है, ठीक है। जीटी रोड भी इसे बोला जाता है, ग्रांड ट्रंक रोड। इसकी लंबाई है सात सौ छप्पन, कितनी है? सात सौ छप्पन किलोमीटर।
दूसरा अगला है फोर्टी फोर, ठीक है, एन एच फोर्टी फोर, ठीक है, चौवालीस, पुराना नाम था एन एच थ्री, ठीक है, एन एच थ्री। ये जो है आगरा, ग्वालियर, शिवपुरी, इंदौर, नासिक और मुंबई तक जाता है, ठीक है। और इसकी लंबाई है अट्ठाईस सौ नवासी, नहीं सॉरी अट्ठाईस दशमलव नवासी किलोमीटर, ठीक है, अट्ठाईस दशमलव नवासी किलोमीटर। ये कुछ गलत टाइप हो गया है, पॉइंट नहीं होना चाहिए, अट्ठाईस नवासी होगा इसकी, ठीक है, यही सबसे लंबा था, बात ये थी, ठीक है, यही है, पॉइंट नहीं होगा, अट्ठाईस नवासी है। पैंतीस एन एच थर्टी फाइव, ये इसका पहला नाम था एन एच सेवन। ये जो है वाराणसी, मन मनगावा, रीवा, जबलपुर, नागपुर, हैदराबाद और कन्याकुमारी तक जाता है। इसकी लंबाई है एक सौ पच्चीस, ठीक है। इनकी लंबाई जो दे रखी हैं, अरे हाँ, इसकी जो ये लंबाइयाँ जो दे रखी हैं, ये प्रदेश में कितनी लंबाई है, ठीक है, यूपी में इनकी लंबाई कितनी है ये दे रखा है, और यूपी में कौन कौन से जिलों से होकर के जा रहा है ये दे रखा है, ठीक है। चलिए एन एच ट्वेंटी वन, इसका पुराना नाम था ग्यारह, ये जो है आगरा, जयपुर और बीकानेर से होकर के जाता है, ठीक है। और इसकी जो यूपी में लंबाई है वो है मात्र चौवालीस सॉरी पैंतालीस किलोमीटर। एन एच नाइन, इसकी जो पुराना नाम था एन एच ट्वेंटी फोर था, ये दिल्ली, बरेली और लखनऊ तक जाता है। इसकी लंबाई यूपी में है चार सौ इकतीस। एन एच थर्टी, इसका पुराना नाम था चौबीस बी, ये जो है यूपी में, ये जो है जाता है लखनऊ, रायबरेली और प्रयागराज। इसकी लंबाई है आपकी एक सौ पचासी kilometre. N H twenty seven, इसका पुराना नाम पच्चीस, लखनऊ, कानपुर, झांसी और शिवपुरी से होकर के जाता है। इसकी लंबाई है यूपी में दो सौ सत्तर kilometre. N H forty four, इसका पुराना नाम था एन एच ट्वेंटी सिक्स, ये जो है झांसी और लखना देव में से होकर के जाता है और इसकी लंबाई जो यूपी में है एक सौ अट्ठाईस किलोमीटर। एन एच थर्टी, इसकी इसका जो पुराना नाम था ट्वेंटी सेवन, ये जो है प्रयागराज और मनगाबाद से जाता है। इसकी टोटल लंबाई यूपी में कितनी है? फोर्टी थ्री। इकतीस बटा चौबीस, ठीक है, इसका पुराना नाम था उनतीस, ये जो है लखनऊ, गोरखपुर, मुजफ्फरपुर और बरौली से जाता है, ठीक है। इसकी यूपी में लंबाई है तीन सौ ग्यारह किलोमीटर। एन तिहत्तर बटे इकतीस, तिहत्तर बटे इकतीस, इसका पुराना नाम था छप्पन, गोरखपुर, गाजीपुर और वाराणसी से होकर के जाता है। इसकी टोटल लंबाई है एक सौ छियानवे किलोमीटर। तीन सौ चौंतीस N H thirty three hundred thirty four, इसकी पुराना नाम था अट्ठावन, ये जो है लखनऊ और वाराणसी से होकर के जाता है। इसकी टोटल लंबाई यूपी में दो सौ पचासी किलोमीटर, ठीक है, दो सौ पचासी किलोमीटर। आगे देखते हैं, दो सौ पचासी तक हो गया। अब है थर्टी फोर, इसकी लंब इसका पुराना नाम था इक्यानवे, दिल्ली, गाजियाबाद, मेरठ, हरिद्वार और बद्रीनाथ से होकर के जाता है। इसकी लंबाई यूपी में है एक सौ पैंसठ किलोमीटर। पाँच सौ नौ एन एच पाँच सौ नौ, इसकी पुराना नाम है तिरानवे, गाजियाबाद, कानपुर और गाजियाबाद, कन्नौज और कानपुर से होकर के जाता है। इसकी टोटल लंबाई है चार सौ पाँच। फिर है आपका तीन सौ तीस, इसका पुराना नाम था नाइन्टी सिक्स और ये यूपी में होकर के जाता है आगरा, अलीगढ़ और मुरादाबाद से। इसकी टोटल लंबाई है यूपी में दो सौ दो सौ तैंतीस किलोमीटर, ठीक है। ये इसके बारे में हमने N H two N H मतलब कि नेशनल हाईवेज़ के बारे में हमने देख लिया कम्प्लीटली। अब देखते हैं संगीत के घराने, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है संगीत के घराने कौन से घराने से कौन सा व्यक्ति संबंधित है, ये पूछ लिया जाता है आपसे। एक सेकेंड, हाँ दिख रहा है क्लियर? चलिए, ये घराने के नाम इधर दे रखे हैं और ये कलाकार दे रखे हैं, ठीक है, कौन सा घराना है, ठीक है। अब देखिए अलाउद्दीन खां व उनके शिष्य पंडित रविशंकर, ठीक है, पंडित रविशंकर, राजभाव सिंह, ये नाम है, ये नाम पूछ लिया जाता है, ये ये नाम जो है किस घराने से संबंधित है, ठीक है। मुश्ताक अली खां, वीरेंद्र कुमार मिश्र आदि सितार वादक हैं ये सब, ठीक है। तो ये किस घराने से हैं? बनारस घराने घराने से। कोदऊ कोदऊ सिंह, पंडित अयोध्या प्रसाद, ये पखावज वादक हैं, पखावज वादक हैं, ये किस घराने से हैं? लखनऊ घराने से हैं। राम सहाय, जानकी सहाय, दुर्गा दास सहाय, कंठे महाराज, किशन महाराज, शारदा सहाय, भैरव प्रसाद, पंडित अनोखे लाल, ठीक है, महावीर भट्ट, पत पर तप्पू महाराज, बचा मिश्र, समता प्रसाद मिश्र उर्फ गुरई गुदई महाराज, रामजी मिश्र, ये सब कौन है? तबला वादक है। ये किस घराने से संबंधित है? लखनऊ घराने से संबंधित है। मौदू खां, बकसूर खां, मुन्ने खां अलीफा, वाजिद हुसैन खां, अशफाक हिरेंद्र गांगुली आदि, ये सब कौन है? तबला वादक हैं। ये भी किस घराने से संबंधित है? लखनऊ घराने से संबंधित है। रजा खां, गुलाम मोहम्मद, रहीम सेन, इलियास खां, ये सब कौन है? सितार वादक है। ये किस घराने से संबंधित है? लखनऊ घराने से संबंधित है। बिस्मिल्लाह खां, मुमताज खां सहनाई वादक हैं। ये सब किस घराने से संबंधित हैं? ये बनारस घराने से संबंधित है। शंभू महाराज, पागल दास, महंत अमरनाथ, मिन्नू मिश्र, मदन मोहन, भोलानाथ आदि पखावज वादक हैं। ये सब किस घराने से संबंधित है? बनारस घराने से। शादिक अली खां, ये सारंगी वादक है। ये किस घराने से संबंधित है? ये भी लखनऊ घराने से संबंधित है। सिद्धेश्वरी देवी, गिरजा देवी, बागेश्वरी देवी, कृष्णा देवी आदि, ये सब क्या हैं? ठुमरी गायिका हैं। ये किस घराने से संबंधित हैं? बनारस घराने से संबंधित है। पंडित राम सेवक मिश्र, पंडित छत छत क्या बोलते हैं, छत्रु लाल मिश्र, शिवा पशुपति मिश्र, राजन राजन साजन मिश्र, अमरनाथ पशुपति नाथ मिश्र, धर्मराज मिश्र आदि धूम्र पद एवं शास्त्रीय ख्याल गायक हैं ये। ये सब किस घराने से संबंधित हैं? बनारस घराने से संबंधित हैं।
चंद्राबाई, जसोबाई, जयसुखबाई, धन्नोबाई, रहीमन बाई आदि ये ख्याल गायिकाएं हैं। ये किस घराने से संबंधित है? लखनऊ घराने से संबंधित है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं हम लोग। ठीक है, ख्याल गायिका तक हमने पढ़ लिया है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। उदय शंकर व गोपी कृष्ण नृत्यवादक हैं, ये बनारस बनारस घराने से संबंधित है। बालकृष्ण बूबा, कपिलेश्वरी, राम भाऊ कुंठाल गोलकर उर्फ गंधर्व, गंगूबाई हंगन, भीमसेन जोशी, सरस्वती रोण, ठीक है, हीराबाई बदो बड़ोदकर, प्रभा अन्य गायक वादक हैं। ठीक है, ये किस घराने से संबंधित है? किराना घराने से संबंधित है। केसरबाई के केसरबाई केरकर, किशोरी अमोनकर, मल्लिकार्जुन मसूर, रत्नाकर पई, पद्मावती आदि गायिका गायक गायिका हैं, अतरौली घराने से संबंधित हैं। छोटी मैना, बड़ी मैना, रसूलबाई, सरस्वती देवी, विद्या विद्याधरी देवी, मोती केसर आदि ठुमरी और ठप्पा गायिकाएं हैं। ये कौन है? बनारस घराने से संबंधित हैं। सूरज सूरज खां, चंद्र चांद खां, छज्जू खां, दूल्हे खां, नवाब नवाब कसी कासिम अली, गुलाम हुसैन अली, ये सब क्या है? ख्याल गाते हैं, ख्याल गायक हैं। तो ये क्या है आपके? लखनऊ घराने से संबंधित हैं। रामपुर घराने के वजीर अली खां ने वीणा वादन के ख्याल पद्धति का प्रयोग को जन्म दिया। तो ये किस घराने से संबंधित हैं? सेनिया घराने से संबंधित हैं। दीपाली नाग, मुदेर रामास्वामी, जगन्नाथ बुब्बा, गुणीदास, के जी गिंदे, गोविंदे राम टिम्बे, स्वामी वल्लभादास, पंडित विशंभर विश्वेश्वर दीन, फैयाज फैयाज खां आदि गायक हैं ये सब। तो ये कुछ घराने से संबंधित है, आगरा घराने से संबंधित है। पंडित शिवनंदन मिश्र, बड़े रामदास, छोटे रामदास, जयकर्ण मिश्र, हरि मिश्र, हरिशंकर मिश्र, गोपी कृष्ण चौबे, उदय शंकर, महादेव मिश्र, सीता सितारा देवी, अलख नंदा आदि कथक नृत्यक है। ये किस घराने से संबंधित है? बनारस घराने से संबंधित है। बिन्ना बिंदादीन, शंभू महाराज, लक्षु महाराज, बैजनाथ मिश्र, कालका महाराज, अच्छन महाराज, बिरजू महाराजा महाराज, उर्मिला शर्मा, शैलजा सिंह, परोमिता दास, पयाल उपाध्याय, परख मदान और दीपुएन दास, तनुश्री आदि ये कथक नर्तक हैं। ये किस घराने से संबंधित है? लखनऊ घराने से संबंधित है। ठीक है, तो ये सारे के घराने और इनसे रिलेटेड जो भी शख्स हैं उन सबके मैंने नाम आपके सामने पढ़े हैं, तो आप समझ रहे होंगे। ठीक है, आपको वीडियो को पॉज करके दो तीन बार इनको रीड करना समझना है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं हम लोग। सभी घराने हमने देख लिए हैं।
अब देखिए मेले देखते हैं, सभी मेले कहाँ कहाँ पर कौन कौन सा मेला लगता है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और कैसे कैसे, चलो इनके बारे में पढ़ते हैं। तो राज्य में प्रतिवर्ष लगभग जो है यूपी में जो है 2250, ठीक है, मेले लग का आयोजन होता है। राज्य में सर्वाधिक 86 मेले मथुरा जिले में लगते हैं और सबसे कम मेले जो लगते हैं वो पीलीभीत में लगते हैं, ठीक है। पीलीभीत में सबसे कम और मथुरा जिले में सबसे ज़्यादा मेले लगते हैं, 86 मेले लगते हैं मथुरा में, ठीक है। ये क्वेश्चन डायरेक्ट बनता है। अब आगे चलते हैं, कुंभ का मेला 12 साल बाद लगता है, ठीक है, प्रयागराज में शुरू होता है। ककोरा मेला, ककोरा मेला आपका बदायूं, ठीक है, ककोरा मेला आपका बदायूं, रोहिलखंड और मिनी कुंभ में लगता है, ठीक है। एक सेकंड, मैं इसको बड़ा ही कर देते, थोड़ा अच्छा लगेगा समझने में, ठीक है, एक सेकंड, हाँ, अब आपको ये चीज़ क्लियरली विजिबल रहेगी, ठीक है। अब देखिए कुंभ का मेला प्रत्येक बारह वर्ष प्रयागराज में लगता है। ककोरा मेला आपका बदायूं, रोहिलखंड और का मिनी कुंभ है, ठीक है, रोहिलखंड का क्या है, मिनी कुंभ भी बोला जाता है इसे। बटेश्वर मेला, पशु मेला, इसे पशु मेला बोला जाता है, ये आगरा में लगता है, ऊँट मेला भी बोला जाता है इसे। सरधना मेला, ये आपका सरधना मेरठ में लगता है नवंबर के महीने में। गढ़मुक्तेश्वर मेला ये हापुड़ में लगता है कार्तिक पूर्णिमा को। हरिदास जयंती मेला ये आपका मथुरा निधिवन में लगता है। देवा शरीफ मेला ये आपका बाराबंकी कार्तिक में, में कार्तिक को लगता है बाराबंकी में। मनकपुर मेला ये आपका फर्रुखाबाद में लगता है। और ढाई घाट मेला ये आपका शाहजहाँपुर में लगता है, ठीक है। यहाँ तक बात हम समझ गए हैं। आगे देखते हैं, इधर की तरफ है मेले सारे। और अब देखिए अर्धकुंभ का मेला प्रत्येक वर्ष माघ के मेले में लगता है, माह में, माह महीने में, ठीक है, माघ महीने में प्रयागराज से शुरू होता है। रामनगरिया मेला आपका फर्रुखाबाद गंगा तट पर लगता है। दरी, दारी, दादिरा मेला पशु मेला ये आपका बलिया कार्तिक पूर्णिमा को लगता है। नौचंदी का मेला बहुत इंपॉर्टेंट है, मेरठ में लगता है। कंस मेला मथुरा और फतेहपुर सीकरी में लगता है। मुड़िया मेला, मुड़िया मेला आपका वृंदावन और मथुरा, वृंदावन मथुरा में लगता है। श्रृंगी रामपुर मेला ये आपका फर्रुखाबाद दशहरा व कार्तिक पूर्णिमा को लगता है। शयद मे, शलार मेला ये आपका बहराइच में लगता है। खारी झल्लू और कार्तिक मेला ये आपका बिजनौर में लगता है, ठीक है। तो ये हमने सभी मेले आपके कंप्लीट कर दिए हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। अरे अच्छा अभी और है मेले, ठीक है, चलो इनको भी देख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, सेकंड पेज पे है, कोई बात नहीं, इनको देख लेते हैं हम, ठीक है। चलिए हाँ देखिए चैत रामनवमी मेला ये आपका अयोध्या में लगता है। परिक्रमा मेला ये नैमिषारण्य सीतापुर फागुन में लगता है, ठीक है, फागुन महीने में। बाल सुंदरी देवी मेला ये आपका अनूप शहर बुलंदशहर में लगता है। देवी पाटन मेला बलरामपुर में लगता है। श्रावणी एवं जो जन्माष्टमी मेला ये आपका मथुरा में लगता है। कैलाश मेला ये आपका आगरा सावन के तीसरे सोमवार को लगता है, ठीक है। आगे देखते हैं हम लोग।
कार्तिकेय परिक्रमा मेला ये अयोध्या में लगता है। गोला गोरखनाथ मेला ये आपका खीरी मकर संक्रांति को लगता है। कालिंजर मेला ये आपका बांदा में लगता है। श्रावणी मेला ये आपका ससिका फर्रुखाबाद में लगता है। नाव नवरात्रि एवं गण गणगौर मेला ये आपका आगरा में लगता है। ठीक है, चलिए सभी मेले हमने कंप्लीट कर लिए हैं। अब देखते हैं आगे की बात। ठीक है, प्रमुख लोकगीत और नृत्य हैं। ठीक है, प्रमुख लोकगीत और नृत्य हैं, इसके बारे में हम पढ़ते हैं थोड़ा सा। चलिए, बिरहा, ठीक है, बिरहा लोक नृत्य है। ठीक है, एक सेकेंड, इसको छोटा ही करना पड़ेगा क्योंकि ये थोड़ा कटेंगे दो क्वेश्चन। ठीक है, चलिए देखिए बिरहा, बिरहा आपका जो है आपका बिरहा आपका संपूर्ण उत्तर प्रदेश में लगता है, ये पूरे प्रदेश में लगता है और पूर्वांचल पूर्वांचल क्षेत्र में सबसे ज़्यादा लगता है। ठीक है, रोगनी ढोडा स्वांग ये पश्चिमी क्षेत्र में लगता है। कजरी चौ चौलर कराही कराही गारी पूर्वी कर कहरवा सोहनी रोपनी दर दादरा नटका बिरहा झूमर झूला चैती चौथा होली दादरा पब्बाली सोहर और बधाई गीत ये सब आपके पूर्वांचल क्षेत्र में होते हैं। हरदौल पुम्बारा और ईसूरी फाग ये आपका बुंदेलखंड क्षेत्र में होता है। कजरी ये आपका मिर्जापुर और वाराणसी में होता है। लावणी और बेहतर भील ये आपका रोहिलखंड क्षेत्र में होता है। झूला होरी फांग लांगुरिया और रसिया ये आपका ब्रज क्षेत्र में होता है। सोहर संस्कार गीत नाटका कव्वाली ये सब आपके होते हैं अवध क्षेत्र में होते हैं। आल्हा उदल ये सामान्यतः पूरे प्रदेश में होते हैं, खास करके बुंदेलखंड क्षेत्र में होते हैं। ठडिया नृत्य ये आपका मिर्जापुर सोनभद्र क्षेत्र में होता है। ठीक है, ये जो है सहस्त्रवाणी चरणों से में, ठीक है, ये याद रखना रहता है। कर्मा शीला नृत्य खरवार जनजातीय के द्वारा होता है, ये आपका मिर्जापुर सोनभद्र क्षेत्र में होता है। चौह चौलर नृत्य अच्छी वर्षा फसल हेतु ये मिर्जापुर सोनभद्र में होता है। ठरकह हरी नृत्य जनजातियों के ये मिर्जापुर सोनभद्र में होता है। छोलिया नृत्य ये आपका प्रदेश के राजपूतों द्वारा किया जाता है, प्रदेश के राजपूतों द्वारा होता है। और पासी नृत्य ये आपका पूर्वांचल क्षेत्र में होता है। ठीक है, आगे देखते हैं हम लोग, पासी के बाद आगे देखते हैं। ठीक है, इसको हम बड़ा कर सकते हैं क्योंकि इसमें हम हमारा कोई वो नहीं है। पासी के नृत्य के बाद देखते हैं हम लोग, कहाँ गया पासी? हाँ, पासी नृत्य पंद्रह तक हो गया हमारा। चलिए एक मिनट छोटा करना पड़ेगा। हाँ देखिए, चलिए, हाँ, पासी नृत्य पासी समाज के द्वारा होता है पूर्वांचल क्षेत्र में। नटवरी नृत्य अहीर समाज द्वारा होता है पूर्वांचल क्षेत्र में। धोबिया नृत्य धोबी समाज द्वारा होता है पूर्वांचल क्षेत्र में। कठ घोड़वा, कठ घोड़वा नृत्य कृत्रिम घोड़ा लेकर के हुआ जाता है पूर्वांचल क्षेत्र में। कहरुअवा या कहार समाज के द्वारा होता है पूर्वांचल क्षेत्र में। नटुआ या नकटौरा नृत्य महिला द्वारा पुरुष का वेश धारण करके पूर्वांचल क्षेत्र में किया जाता है। और जोगनी नृत्य रामनवमी पर होता है, कालाबाजी नृत्य के द्वारा अवध क्षेत्र में होता है। ढोडिया नृत्य मिट्टी के जालीदार मटका लेकर के किया जाता है द्वाबा क्षेत्र में। रासक नृत्य, रास, रासक दंड नृत्य ये ब्रज क्षेत्र में होता है। लठमार होली नृत्य ये आपका ब्रज क्षेत्र बरसाना और नंदगांव में होता है। मयूर नृत्य मोरपंख पहनकर ये भी ब्रज क्षेत्र में होता है। घड़ा नृत्य रथ पहिया ऊपर घड़ा रखकर ब्रज क्षेत्र में होता है। रास नृत्य ये भी आपका ब्रज क्षेत्र में होता है। ठीक है, रास नृत्य तक हमने देख लिए, आगे देखते हैं चरकुला। ठीक है, चरकुला, चरकुला नृत्य 128 दीपों का पिंजरा व चरकुला सिर पर रखकर महिलाओं द्वारा किया जाता है, ये बुंदेलखंड में होता है। झूला नृत्य या श्रावण मास मंदिरों में होता है, ये भी ब्रज क्षेत्र में होता है। राई या मयूर नृत्य महिलाओं द्वारा जन्माष्टमी के अवसर पर होता है, ये बुंदेलखंड में होता है। ये सभी बुंदेलखंड में आ गए। ख्याल नृत्य बुंदेलखंड में होता है। घोड़ा नृत्य ये भी बुंदेलखंड में होता है। बगरेड़ी नृत्य ये आपका लठमार होली की तरह रंग बिरंगी परिधान पहन करके अहीर समाज द्वारा बुंदेलखंड में होता है। पाई थड्डा नृत्य अहीर समाज द्वारा बुंदेलखंड में होता है। सैरा सौरा सायार नृत्य फसल काटते समय बुंदेलखंड में होता है। कनरा नृत्य विवाह महोत्सव और धोबी समाज द्वारा होता है, ये भी आपका बुंदेलखंड में होता है। ठीक है, तो हमने सभी नृत्य देख लिए हैं। चलिए अब आगे चलते हैं हम लोग। अभी और है, थोड़े से और है, एक सेकंड, हाँ दूसरे पेज पर है तो कोई बात नहीं, अभी देख लेते हैं। ये भी बुंदेलखंड के ही सारे। हाँ देखिए, दीप नृत्य थाली में अनेक दीप रखकर अहीर समाज द्वारा बुंदेलखंड में। धूरिया नृत्य कुम्हारों द्वारा बुंदेलखंड में। कार्तिक नृत्य कृष्ण गोपी बन करके बुंदेलखंड में होता है। और देवी नृत्य होता है आपका बुंदेलखंड में। ये सब हमने नृत्य कंप्लीट कर लिए हैं। अब हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश में प्रयुक्त प्रमुख भाषाएं, बोलियां और संबंधित नृत्य के बारे में हम देखेंगे। ठीक है, सब तथ्य देखेंगे, सॉरी नृत्य नहीं तथ्य देखेंगे। चलिए देखते हैं आगे, एक सेकेंड इसको ऊपर कर देते हैं। हाँ ठीक है, चलिए अब उत्तर प्रदेश में प्रमुख भाषा, बोलियां और संबंधित तथ्य। फर्स्ट नंबर पर है, प्रदेश की hindi को राजभाषा के रूप में स्वीकार किया गया था तो अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस में। प्रदेश में कार्यकालों में कार्यालयों में राजभाषा hindi को अनिवार्य किया गया है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ अड़सठ को। सात प्रयोजनों हेतु उर्दू राज्य को द्वितीय राजभाषा घोषित की गई थी उन्नीस सौ नवासी में। hindi की उपभाषाएं कौन कौन सी हैं? पांच हैं hindi की उपभाषाएं, पश्चिमी, पूर्वी, पहाड़ी, बिहारी और राजस्थानी hindi. ये पांच उपभाषाएं hindi की। उपभाषा पश्चिमी hindi की बोलियां कितनी हैं? छह बोलियां, खड़ी बोली, ब्रज, बा, बांगरू, बुंदेली, कन्नौजी व दक्षिणी hindi. ठीक है, ये सब हैं। उपभाषा पूर्वी hindi की, देखो पश्चिमी hindi की ये छः हो गई। पूर्वी hindi की कौन कौन सी हैं? तो पूर्वी hindi की हैं तीन, अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी। उपभाषा पहाड़ी hindi की कितनी है? दो हैं, गढ़वाली और कमायूनी कमायूनी। और बिहारी hindi की कौन कौन सी हैं? तीन है, भोजपुरी, मैथिली और मगही। और राजस्थानी hindi की कौन कौन सी हैं? चार हैं, मारवाड़ी, मेवाती, मा, मालवी और ढूढ़ाड़ी। ठीक है, उत्तर प्रदेश में बोली जाने वाली उपबोलियां कितनी हैं? देखो उपबोलियां हैं आपकी खड़ी, ब्रज, बुंदेली, कन्नौजी, अवधी, बघेड़ी और भोजपुरी, ये सब हैं। ठीक है, खड़ी बोली का विकास शौरसेनी से हुआ है। इसके अन्य नाम कौन कौन से? तो शौरसेनी का अन्य नाम है कौरवी, हिंदुस्तानी, नागरी और सिरहंदी। वर्तमान साहित्य hindi, सामान्य hindi और उर्दू आधारित है। तो किस पर आधारित है? खड़ी बोली पर आधारित है। किस पर आधारित है? खड़ी बोली पर आधारित है। चलिए अब बात करेंगे उत्तर प्रदेश के प्रमुख संस्थान और उनके पर्यटन स्थल। चलिए देखते हैं। ठीक है, पर्यटन स्थल है, इसकी बात करेंगे हम लोग। ठीक है, चलिए देखते हैं। फर्स्ट है प्रयागराज। ठीक है, प्रयागराज में पर्यटन स्थल कौन कौन से हैं? संगम है, इलाहाबाद का किला, आनंद भवन, अक्षयवट, पातालपुरी का मंदिर, खुसरो शाह का मकबरा, बावनी इमली, शहीद स्थल, महर्षि दुर्वासा आश्रम। कौशाम्बी में कौन कौन से हैं? भड़क शाह बाबा की मजार, पभोसा जैन मंदिर, पभासगिरी जैन धर्म स्थल है स्थल है, मलूक दास का जन्म है कढ़ी मानिकपुर में। कानपुर नगर में क्या क्या है? जे के मंदिर, चिड़ियाघर, Elm forest zoo, IIT Kanpur, NASA Ram NASA Rao park, भीतर गांव का गुप्तकालीन मंदिर। बिठूर या कानपुर नगर में क्या क्या है? वाल्मीकि आश्रम है, ब्राहत घाट ब्रह्म तीर्थ है।
लखनऊ में क्या क्या है? लखनऊ में बहुत सारी चीज़ें हैं। अंबेडकर पार्क है, राम मनोहर लोहिया पार्क है, शाह नफ्ज इमामबाड़ा, बड़ा इमामबाड़ा, रूमी दरवाज़ा है, इंदिरा गांधी और अंतरिक्ष शिला शाला छत्तर मंजिल है। आगरा में ताजमहल, आगरा का किला, एतमादुद्दौला का मकबरा और जामा मस्जिद है। वाराणसी में क्या है? काशी विश्वनाथ मंदिर है, अस्सी घाट है, मणिका मणिकर्णिका घाट है, दशाश्वमेध घाट है, भारत माता मंदिर है। गोरखपुर में क्या है? गीता प्रेस, गीता वाटिका, गोरखनाथ मंदिर, रेल म्यूजियम, कुशमरी विनोद बन वन और रामगढ़ ताल है। ठीक है, श्रावस्ती में क्या है आपका? मेहित सेहित सोमनाथ मंदिर है। बांदा में आपका क्या है? कालिंजर का किला है, नीलकंठ मंदिर है, तुलसी स्मारक है। जौनपुर में क्या है आपका? अटाला मस्जिद है, लाल दरवाज़ा है, मस्जिद है, शाही पुल है और यम दामिनी आश्रम है। फतेहपुर सीकरी में क्या है? शेख सलीम चिश्ती का मकबरा है, बुलंद दरवाज़ा, मरियम बीरबल जोधाबाई का महल है। अयोध्या फैजाबाद में क्या क्या है? राम राम जन्मभूमि, हनुमानगढ़ी, राम कथा संग्रहालय, कनक भवन, स्वर्गद्वार, राम की पौड़ी, भरत कुंड, सैयद महमूद शाह अशरफ जहांगीर की दरगाह। ठीक है, कुशीनगर में क्या है आपका? बुद्ध का निर्वाण स्थल है, थाई चनाई जापानी मंदिर है। सारनाथ में क्या है? धमेध धमेख स्तूप, मूलगंध कुटी बिहार और चौखड़ी स्तूप है। ठीक है, आगे देखते हैं हम लोग, सारनाथ के बाद आगे देखते हैं हम लोग। सारनाथ तक हो गया। हाँ, अब देखिए लखीमपुर खीरी में क्या है? दुगदा नेशनल पार्क, गोला कोणांक नाथ मंदिर है। बरेली में क्या है आपका? अहिरिच्छ रामनगर दिगंबर जैन मंदिर है और श्वेतांबर जैन मंदिर है। सिद्धार्थनगर में क्या है? कपिल वस्तु पीपर हवा प्राचीन बौद्ध स्तूप है। कानपुर देहात में क्या है? शुक्ल तालाब है। मथुरा में, मथुरा में देखिए गोकुल है, महावन है, बरसाना ब्रज परिक्रमा है, ब्रज की परिक्रमा है, नंदगांव है, वृंदावन मंदिर है, हरिदेव मंदिर है, दाऊजी मंदिर है, मंदिर ज़्यादा है मथुरा में। ठीक है, गोविंद देव मंदिर, रंगनाथ मंदिर द्रविड़ शैली है, अष्ट सखी मंदिर है, शाहजी मंदिर है और लाडवी जी का मंदिर है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं हम लोग, नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। और भी है हमारे पास। ठीक है, किस जगह पे क्या क्या है। अब बाराबंकी में क्या क्या है? हाजी वारिस अली की मज़ार है, देवा शरीफ बोलते हैं, लागेश्वर मंदिर, कुंतेश्वर मंदिर, सैयद शाह अब्दुल रज्जाक की दरगाह है, सजा सलामत शाह की मज़ार है। और कालपी में जालौन में क्या है? चौरासी चौरासी गुम गुम्बद व्यास टीला और नरसिंह टीला है। सोरो में क्या है आपका? भगवान बाराह मंदिर है। मेरठ में क्या है आपका? शहीद स्मारक है। स्वतंत्रता संग स्वतंत्रता संग्राम म्यूजियम शाहपीर मुरादाबाद बाबा अवगढ़नाथ मंदिर है। सेंट चर्च चर्च है, सेंट जॉन चर्च, दान तीर्थ हस्तिनापुर, बेगम शमरू निर्मित चर्च सरथना है, ठीक है, सरधना है। फर्रुखाबाद में क्या है? मुगल घाट, कपिल मुनि आश्रम, रामेश्वरम धाम मंदिर और भेदकुंड है। महोबा में राहिला सागर के निकट सूर्य मंदिर है। विजय सागर पक्षी विहार, ककरामठ मंदिर है। गोरख गोरख पहाड़ी मक, मकरी बाई मंदिर है और खुजू जातो मंदिर है। कन्नौज में क्या है? संपत संपमातृकत की प्रतिमा है। झेम काली देवी मंदिर है। पद्मावती सती मंदिर है। जयचंद्र का किला और हाजी शरीफ मंदिर है। मिर्जापुर में विद्यान विध्यवासिनी देवी मंदिर है। चित्रकूट में सती अनुसुईया आश्रम, महर्षि अत्रि आश्रम, स्फटिक शिला, हनुमान धारा, रामघाट, कामदगिरि परिक्रमा और कामदरगिरी पर्वत है। बहराइच में क्या है आपका? सैयद सलार मसूद गाजी की दरगाह है। राजा सुहेल देव मंदिर है। मर मगहर या संत कबीर नगर में संत कबीर निर्माण स्थल है। झांसी में क्या है? झांसी का किला, रानी रानी महल और मेहंदी बाग। ललितपुर में देवगढ़ पुरातात्विक संग्रहालय, देवगढ़ का दशावतार मंदिर है। सुल्तानपुर में सीताकुंड घाट, चंदौली में है धानपुर शहीद स्मारक है। ठीक है, ये सब है आपका। आगे देखते हैं, सीतापुर हो गया, सीताकुंड का हो गया, एक सेकंड कहाँ तक हो गया था? हाँ यहाँ तक हो गया। सुल्तानपुर में देखते हैं, सुल्तानपुर में सीता सीताकुंड घाट है। चंदौली में धानपुर शहीद स्मारक है। मुजफ्फरनगर में शुक्रताल का प्राचीन शिव मंदिर है। हाथरस में दोआजी महाराज है। शाहजहाँपुर में अशफाकुल्ला की मजार है। सहारनपुर में शाकभरी देवी मंदिर है। सीतापुर में चक्रतीर्थ नैमिषारण्य और महर्षि दधीची आश्रम है। हापुड़ में, ये इंपॉर्टेंट है दोनों, ठीक है, दधीची आश्रम। हापुड़ में झारखंडेश्वर शिवलिंग है। इटावा में असई किले से प्राप्त दिगंबर जैन मंदिर है। देवरिया में बाबा सोमनाथ का मंदिर है। गौतम बुद्ध नगर में श्री संत सनातन धर्म मंदिर है। बलरामपुर में देवी पाटन या पाटेश्वरी देवी का मंदिर है। रायबरेली में जायसी स्मारक है। बलिया में भृंगेश्वर, भृंगदेव मंदिर का आश्रम है। गाजीपुर में लॉर्ड कॉर्नवालिस का मकबरा है। सोनभद्र में रणेकेश्वर महादेव मंदिर है। ठीक है, सोनभद्र में क्या है? रणेकेश्वर महादेव मंदिर है। चलिए आगे देखते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं हम लोग। महादेव मंदिर है, कहाँ गया? महादेव मंदिर हो गया। और रामपुर में आपका रजा पुस्तकालय है। ठीक है, यहाँ तक हमने कंप्लीट कर लिया है। अब बात करेंगे हम राज्य के नगरों के उपनाम। ठीक है, किस नाम से इन्हें और जाना जाता है। ठीक है, तो देखो कानपुर को किस नाम से जाना जाता है? उद्योग नगर, उत्तम भारत का मैनचेस्टर, चर्म उद्योग, चर्म नगर, प्रदेश के औद्योगिक की राजधानी। ठीक है, राज, राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा है, कानपुर को बोला जाता है। प्रयागराज को क्या बोला जाता है? संगम नगरी, तीर्थराज या कुंभ नगरी। मेरठ को क्या बोला जाता है? क्रांति नगरी। मेरठ को क्या बोला जाता है? क्रांति नगरी या कैंची नगरी। लखनऊ को क्या बोला जाता है? बागों का नगर, नजाफकत नफासत का शहर, नवाबों का शहर, पूर्व का स्वर्ग। चित्रकूट को क्या बोला जाता है? अनेक आश्चर्यों की पहाड़ी। फिरोजाबाद को चूड़ी नगरी, सुहाग नगरी। हाथरस को हींग एवं गुलाल की नगरी। ठीक है, राज्यों के ये उपनाम हो गए। ठीक है, अब बात करेंगे नेक्स्ट पेज पे चलते हैं हम लोग। ठीक है, चलिए देखते हैं। अब देखते हैं आगे इसमें कौन-कौन से और जो हैं जो किस नाम से उपनाम से रिलेटेड हैं। तो देखो मथुरा, मथुरा आपका पेड़ा नगरी, कृष्णा नगरी और पेड़ों का, अ, पंडों का नगर। ठीक है, पंडों की नगरी। प्रतापगढ़ को क्या बोला जाता है? आमला नगर, प्रताप, अ, प्रतापों का गढ़। ठीक है, गोरखपुर को क्या बोला जाता है? गीता प्रेस का नगर, गोरखधाम और नाथ नगर। अयोध्या को क्या बोला जाता है? राम जन्मभूमि, रामनगर और तीर्थ नगर। जौनपुर को क्या बोला जाता है? सिराज ए हिंद। जौनपुर को क्या बोला जाता है? सिराज ए हिंद, भारत का सिराज या पूर्व का सिराज। अलीगढ़ को ताला नगरी, भदोही को कारपेट सिटी, मुरादाबाद को बर्तनों का शहर या पीतल नगरी, वाराणसी को मुक्ति नगर, घाटों का नगर, विश्वनाथ नगरी, पंडों का नगर, पवित्र नगरी, शिव की, शिव की नगरी। ठीक है, शिव की नगरी, एक मिनट देख लेते हैं, शिव की नगरी प्रदेश की धार्मिक राजधानी, ये सब बोला जाता है वाराणसी को। ठीक है, भारत का पवित्रम स्थल भी बोला जाता है वाराणसी को। ठीक है, आगे है गाजियाबाद को उद्योग नगरी, छोटी दिल्ली। गाजियाबाद को क्या बोला जाता है? छोटी दिल्ली। कन्नौज को क्या बोला जाता है? इत्रों का नगर, खुशबुओं का नगर, महोद-, महोदया और महोदया और नगर महोदय श्री, महोदय श्री। ठीक है, आगे देखते हैं बरेली सुरमा नगरी, बांस नग, बरेली, रामपुर चाकुओं का नगर, नवाबों का शहर, गाजीपुर काशी की बहन, सोनभद्र सोच Sonachal power capital of India, ठीक है, power capital of India. Malihabad या फिर लखनऊ आमों का नगर, चंदौली धान का कटोरा, आगरा ताज नगरी या पेठा नगरी, और शाहजहाँपुर शहीदों की नगरी, ठीक है, शाहजहाँपुर क्या है? शहीदों की नगरी। चलिए आगे देखते हैं, अकादमी वगैरह देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट अकादमी है, शैक्षणिक अनुसंधान है, संस्थान है, ये सब कहाँ कहाँ पर है, कैसे कैसे और कब इसकी स्थापना हुई थी, ये सब हमें देखना है, ठीक है। थोड़ा छोटा कर देते हैं, अब सही रहेगा, पूरा दिख रहा है सब कुछ जो हमें देखना है। अब देखिए उत्तर प्रदेश उर्दू अकादमी, ठीक है, ये कहाँ पर है? लखनऊ में है और इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बहत्तर में। hindi संस्थान, इस ये भी लखनऊ में है, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ छिहत्तर में। संस्कृत संस्थान ये भी लखनऊ में है, इसकी स्थापना हुई थी छिहत्तर में। सिंधी अकादमी ये भी लखनऊ में है, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ छियानवे में। पंजाब अकादमी ये भी लखनऊ में है, उत्तर प्रदेश की, ठीक है, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अट्ठानवे में। उत्तर प्रदेश भाषा संस्थान ये भी लखनऊ में, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौरानवे में। साहित्य सम्मेलन, ठीक है, hindi साहित्य सम्मेलन ये कहाँ पर है? प्रयागराज इलाहाबाद में, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ दस में। हिंदुस्तानी अकादमी प्रयागराज इलाहाबाद में, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सत्ताईस में। भारत खंडे संगीत संस्थान ये आपका लखनऊ में है, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ छब्बीस में। राज्य ललित कला ये लखनऊ में है, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बासठ में। भारतेंदु नाट्य अकादमी ये भी लखनऊ में है, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पचहत्तर में। कन्हैया लाल मणिक मणिक लाल केंद्रीय hindi संस्थान ये आपका कहाँ पर है? आगरा में, इसकी स्थापना हुई थी कब हुई थी? उन्नीस सौ तिरपन में, ठीक है, आगरा में उन्नीस सौ तिरपन में। आगे देखते हैं, ठीक है, राज्य के केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं, इनको देख लेते हैं थोड़ा सा हम लोग, ठीक है। अब देखिए ये कैसे कैसे, इलाहाबाद विश्वविद्यालय दो हज़ार पाँच में केंद्रीय विश्वविद्यालय बन गया प्रयागराज इलाहाबाद में, ठीक है, इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ सतासी में। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय ये वाराणसी में, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सोलह में। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ इक्कीस में। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय लखनऊ, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ नवासी में। राजीव गांधी राष्ट्रीय विमानन विश्वविद्यालय फुर्सतगंज अमेठी, इस ये जो है प्रस्तावित अभी बना नहीं है। रानी लक्ष्मीबाई केंद्रीय विश्वविद्यालय झांसी में, इसकी स्थापना हुई थी दो हज़ार चौदह में, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग, विश्वविद्यालय हमने देख लिए हैं, अब आगे देखेंगे हम लोग क्या है। देखिए सामान्य शिक्षा एवं प्रदेशीय विश्वविद्यालय, ठीक है, ये विश्वविद्यालय है यूपी के, तो इसके बारे में देखते हैं ये कब इसकी स्थापना हुई थी और कहाँ कहाँ पर कौन सा है, ठीक है। चलिए देखते हैं। प्रयागराज विश्वविद्यालय प्रयागराज इलाहाबाद, ठीक है, इसकी स्थापना हुई थी दो हज़ार सोलह में, ठीक है। जननायक चंद्रशेखर विश्वविद्यालय बलिया, इसकी स्थापना हुई थी दो हज़ार सोलह में। सिद्धार्थ विश्वविद्यालय सिद्धार्थनगर, इसकी स्थापना हुई थी दो हज़ार पंद्रह में। देखो ये जो लास्ट में बने ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट, शुरुआत में जो बना वो इंपॉर्टेंट है, सारे तो नहीं याद कर सकते वैसे जी, बहुत से जो फेमस होते हैं वो भी याद रखने हैं, पर ये इस तरह से क्वेश्चन आप टैकल कर सकते हैं।
ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती उर्दू अरबी फारसी विश्वविद्यालय लखनऊ में 2010, ठीक है। राम मनोहर लोलिया लोहिया। अब देखिए इसमें देखो क्वेश्चन मैं बता दूंगा आपको कैसे बनेगा। देखो इंपॉर्टेंट अगर सन वाली बात आ जाए तो ये लास्ट में ये 2016, 2015, 2010 तक या लास्ट 2005 तक, ये चार पांच इंपॉर्टेंट है सन के अकॉर्डिंग। वर्ष पूछेगा, स्थापना वर्ष पूछेगा, ठीक है, या फिर पहला पूछेगा वर्ष, ठीक है, सबसे पहला कब बना। अब दूसरी चीज़ कि कौन सा विश्वविद्यालय किस जगह पर है, ये इंपॉर्टेंट बन जाएगा। जैसे कि आपका मैं पढ़ रहा हूँ डॉक्टर राम मनोहर लोहिया राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय, ये लखनऊ में है और ये आपका कब बना है 2005 में, तो ये कहाँ है, लखनऊ में है, तो ये इंपॉर्टेंट है बात इसमें, ठीक है। राजश्री पुरुषोत्तम दास विश्वविद्यालय प्रयागराज इलाहाबाद, ये आपका उन्नीस सौ अट्ठानवे बना है। वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल विश्वविद्यालय जौनपुर में है, ये आपका उन्नीस सौ सत्तासी में बना है। मैथिली शरण गुप्त विश्वविद्यालय झांसी बुंदेलखंड विश्वविद्यालय, ये आपका उन्नीस सौ पचहत्तर में बना है। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय अयोध्या, ये उन्नीस सौ पचहत्तर में बना है। महात्मा ज्योतिबा फुले रोहिलखंड विश्वविद्यालय बरेली, ये आपका उन्नीस सौ पचहत्तर में बना है। महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ विश्व वाराणसी, ये उन्नीस सौ चौहत्तर में बना है। और छत्रपति साहूजी महाराज विश्वविद्यालय कानपुर, ये आपका उन्नीस सौ पैंसठ में बना है। चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ, ये आपका उन्नीस सौ पैंसठ में बना है। संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय वाराणसी, ये आपका उन्नीस सौ अट्ठावन में बना है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय विश्वविद्यालय गोरखपुर, ये आपका उन्नीस सौ सत्तावन में बना है, ठीक है। ये कब बना है आपका उन्नीस सौ सत्तावन में बना है। आगे देखते हैं, हम्म, सत्तावन में बना, लास्ट के दो रह गए। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय आगरा, ये उन्नीस सौ सत्ताईस में बना है। लखनऊ विश्वविद्यालय लखनऊ उन्नीस सौ इक्कीस में बना है, ठीक है। ये हमने सारे विश्वविद्यालय देख लिए। अब देखते हैं डीम्स विश्वविद्यालय, ठीक है, ठीक है, डीम विश्वविद्यालय। चलिए, दयालबाग शिक्षा संस्थान आगरा, ये आपको उन्नीस सौ इक्यासी में बना है। पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान इज्जत नगर बरेली, ये आपको उन्नीस सौ तिरासी में बना है। संजय गांधी स्नातकोत्तर आयुर्विद्य विज्ञान संस्थान लखनऊ, ये आपका उन्नीस सौ तिरासी में बना है। केंद्रीय उच्च तिब्बत संस्थान सारनाथ वाराणसी, ये आपका उन्नीस सौ नवासी में बना है। इलाहाबाद एग्रीकल्चर इंस्टीट्यूट नैनी इलाहाबाद नैनी प्रयागराज, ये आपका दो हज़ार में बना है। भारत भारत सॉरी भातखंडे हिंदू हिंदुस्तानी संगीत महाविद्यालय लखनऊ, ये दो हज़ार एक में बना है आपका। National institute of information technology N I I T Prayagraj, ये आपका दो हज़ार एक। जेपी सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान नोएडा दो हज़ार चार। शोभित अभियांत्रिकी प्रौद्योगिकी संस्थान मेरठ दो हज़ार छः। संतोष विश्वविद्यालय गाजियाबाद दो हज़ार सात। नेहरू ग्राम भारती विश्वविद्यालय प्रयागराज दो हज़ार आठ और केंद्रीय hindi शिक्षण मंडल आगरा दो हज़ार आठ, ठीक है। ये सारे हमने डीम्ड विश्वविद्यालय देख लिए हैं। अब आगे चलते हैं हम लोग।
अब हम देखते हैं प्रदेश में प्राविधिक शिक्षा व शोध से संबंध प्रमुख संस्थान देखते हैं, ठीक है। भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान, ये आपका प्रयागराज इलाहाबाद में है। Motilal Nehru regional engineering college Prayagraj में है। Northern regional institute of paper technology, ये आपका प्रयागराज इलाहाबाद में है। Indian institute of sugar technology Kanpur में। Doctor Ambedkar institute of technology for handicraft Kanpur में। सेंट्रल टेक्सटाइल इंस्टीट्यूट कानपुर में। National sugar research institute Kanpur में। Indian institute of technology Kanpur में। Birbal Sahni institute of palaeo botany Lucknow में, ठीक है। अब आगे चलते हैं, और भी हैं इसमें, आगे देखते हैं इसमें। Indian institute of management Lucknow में है। Industrial textilogist research centre Lucknow में है। Indian technological research centre Lucknow में है। क्लॉथ रिसर्च इंस्टीट्यूट गाज़ियाबाद में है। Indian institute of handloom technology B H U Varanasi में है। School of paper technology Saharanpur में। लेदर इंस्टीट्यूट आगरा में, ठीक है। अब हम देखेंगे चिकित्सा विश्वविद्यालय के कॉलेज और चिकित्सा विश्वविद्यालय, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, इसमें हम देखते हैं, इसको थोड़ा छोटा करना पड़ेगा तब आपको क्लियर विजिबल रहेगा, ठीक है। चलिए देखते हैं। उत्तर प्रदेश आयुर्वेद विज्ञान विश्वविद्यालय आपका कहाँ कब बना था? 2016 में बना था। Doctor Ram Manohar Lohia institute of medical science Lucknow 2004 में बना था। किंग जॉर्ज मेडिकल विश्वविद्यालय इस लखनऊ ये आपका 2002 में बना था। कब बना था? 2002 में बना था, ठीक है। आगे देखते हैं हम लोग। बाबा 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 राघव दास मेडिकल कॉलेज गोरखपुर उन्नीस सौ सिक्सटी नाइन में बना था। महारानी लक्ष्मीबाई मेडिकल कॉलेज झांसी उन्नीस सौ पैंसठ में बना था। लाला लाजपत राय स्मारक कॉलेज मेरठ उन्नीस सौ बासठ में बना था। मोतीलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज प्रयागराज उन्नीस सौ इकसठ में बना था। गणेश्वर शंकर विद्यार्थी स्मारक मेडिकल कॉलेज कानपुर उन्नीस सौ छप्पन में बना था। सरोजनी नायडू मेडिकल कॉलेज आगरा अठारह सौ चौवन में बना था, ठीक है। अब कृषि विश्वविद्यालय देखते हैं हम, कृषि के कौन कौन से विश्वविद्यालय हैं वो हम सब पढ़ लेते हैं एक ही बार में, ठीक है। चलिए, अब देखिए, बांदा कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय बांदा, ये आपका 2010 में बना है। सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय मेरठ में है, ये आपका 2004 में बना है। Semi Higginbottom institute of agriculture technology and sciences deemed विश्वविद्यालय है, ये नैनी प्रयागराज में है, ये आपका 2000 में बना है। आचार्य नरेंद्र देव कृषि एवं और प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय अयोध्या 1974 में बना है। चंद्रशेखर आज़ाद कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कानपुर, ये 1974 में बना है। अब है पत्र पत्रिकाएं हैं, कौन सी पत्रिका कहाँ से कब, देखो पत्रिका के नाम देखे रखे हैं, स्थान दे रखा कहाँ से होती है, कब इसकी शुरुआत हुई थी और इसके संपादक इस समय कौन हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं पत्र पत्रिकाओं के बारे में। देखिए, वो उद्दंड मार्तंड कलकत्ता से निकलता है, ये 1826 में है। इसके जो संपादक हैं जुगल किशोर शुक्ल हैं, कानपुर। ठीक है, कानपुर में है। बनारस अखबार साहित्यिक है, ये वाराणसी से निकलता है। देखो ये पहला वाला कलकत्ता से निकलता है, पर यूपी में कौन है, कौन है इसके संपादक? जुगल किशोर शुक्ल हैं, कानपुर से। ठीक है, दूसरा वाला है बनारस अखबार साप्ताहिक है, वाराणसी से निकलता है, 1845 में शुरुआत हुई थी, गोविंद रघुनाथ धनते हैं। सुधाकर वाराणसी से 1950 में शुरुआत हुई, तारा मोहन मिश्र हैं। ब्राह्मण कानपुर अठारह सौ तिरपन में प्रताप नारायण मिश्र हैं। तत्वबोधिनी बरेली से निकलता है 1865 में, गुलाब शंकर हैं। hindi प्रदीप इलाहाबाद से इलाहाबाद से निकलता है, 1870 में शुरुआत हुई थी, बालकृष्ण भट्ट हैं। कवि वचन सुधा बनारस से निकलता है, अठारह सौ सतासी में इसकी शुरुआत हुई थी, भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं। सरस्वती इलाहाबाद, प्रयागराज इलाहाबाद से निकलता है, 1900 में इसकी शुरुआत हुई थी। चिंतामणि घोष 1903 में महावीर प्रसाद द्विवेदी थे इसके संपादक शुरुआत में। अभ्युदय नगरी नागरी नीरद ये इलाहाबाद से निकलता है, 1907 में इसकी शुरुआत हुई थी, मदन मोहन मालवीय ने इसकी संपादक थे उस समय। प्रताप कानपुर से निकलता है 1910 में, गणेश शंकर विद्यार्थी हैं। आज वाराणसी से निकलता है, 1920 में शुरुआत हुई थी, शिव प्रसाद गुप्त हैं। हंस वाराणसी से निकलता है, मुंशी प्रेमचंद 1930 में शुरुआत हुई थी, मुंशी प्रेमचंद इसके संपादक थे। बुद्धि प्रकाश आगरा से निकलता था, उन्नीस सौ बावन में शुरुआत हुई थी, मुंशी सदासुख लाल इसके संपादक थे। सर्वहित कारक साप्ताहिक, ठीक है, इसका स्थान नहीं पता है। इसकी स्थापना, इसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ अठारह सौ पचपन में और इसके शिवनारायण शिवनारायण इसके संपादक थे। लोकमित्र मासिक निकलता था ये, इसकी शुरुआत आगरा से हुई थी अठारह सौ तिरसठ में। और नाटक प्रसाद प्रकाश नाटकों का मासिक पत्र, ठीक है, प्रयागराज से निकलता था अठारह सौ चौहत्तर में, इसके हैं संपादक थे उस समय रतन चंद्र, ठीक है, रतन चंद्र, ठीक है। हमने पत्र पत्रिकाएं और उनके संपादक और उनका वर्ष देख लिया है। और भी हैं अभी देखिए हिंदू दैनिक हिंदुस्तान, इसकी इस प्रकाशन अठारह सौ पचासी में हुआ। महामना मदन मोहन मालवीय थे। सर दल अखबार, ये आगरा से शुरुआत हुई अठारह सौ छियालीस में। प्रोफेसर सीफेन कन थे। शह असदुल अखबार, ये आगरा से निकलता है अठारह सौ सैंतालीस में। मुंशी कमरुद्दीन थे। तौहिद मेरठ से निकलता है था अठारह सौ इकतीस में। खलीफ खलीक सॉरी खलीक हसन जामी थे। रहनुमा मुरादाबाद से निकलता है अठारह सौ उन्नीस सौ अठारह में। मोहम्मद अशफाक हुसैन थे। और कौमी आवाज़ लखनऊ से निकलता है अठारह सौ पैंतालीस में। जवाहरलाल नेहरू और रफ़ी अहमद किदवई थे। ठीक है, अब प्रमुख देश की प्रमुख जनजातियां किस किस जगह पर कौन कौन सी जनजाति है ये हमें देखना है। ठीक है, चलिए देखते हैं, हम आगे की तरफ चलते हैं। चलिए देखिए जनजातियां देखते हैं। देखिए गौड़, देखो फर्स्ट नंबर पढ़ा हूँ, गौड़, धुरिया, नायक, ओझा, पठारी और राज गौड़। ठीक है, ये आपकी कहाँ कहाँ मिलती हैं? महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, बस्ती, गोरखपुर, देवरिया, मऊ, आजमगढ़, जौनपुर, बलिया, गाजीपुर, गाजीपुर, चंदौली, वाराणसी, मिर्जापुर और सोनभद्र में मिलती हैं। सेकंड में पढ़ रहे हैं खरा खखार और खैरवार, ये आपकी मिलती है देवरिया, बलिया, गाजीपुर, वाराणसी, चंदौली और सोनभद्र में। पहरी परहिया परहिया सोनभद्र में मिलती है। सहरिया ये ललितपुर में मिलती है। पंखा और पनिका ये सोनभद्र और मिर्जापुर में मिलती है। बैगा ये आपकी सोनभद्र में मिलती है। भुइया या भुनिया ये भी आपकी सोनभद्र में मिलती है। चो चैरो सोनभद्र और चंदौली में मिलती है। पठारी सोनभद्र में मिलती है। अगारिया ये सोनभद्र में मिलती है। अब जनसंख्या देखेंगे यूपी की, ठीक है, सन 2011 के अकॉर्डिंग, 21 की तो मैं तो आई नहीं है कोविड की वजह से। ठीक है, चलिए देखते हैं जनसंख्या देखते हैं हम लोग, इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं यूपी की जनसंख्या से रिलेटेड। प्रदेश की कुल जनसंख्या और देश का परसेंटेज, ठीक है, देश में परसेंटेज देखो कुल जनसंख्या है उन्नीस अरब अट्ठानवे लाख बारह हज़ार तीन सौ इकतालीस, ठीक है, परसेंटेज है सोलह दशमलव इक्यावन परसेंट। जीरो से लेकर के छः वर्ष आयु वाले जनसंख्या कितनी है तो तीन अरब तीन अरब सात लाख इक्यानवे हज़ार तीन सौ इकतीस, पंद्रह पंद्रह दशमलव इकतालीस परसेंट है ये टोटल। कुल जनसंख्या में उत्तर प्रदेश विश्व विश्व में चीन चीन, भारत, अमेरिका, इंडोनेशिया आदि देशों के बाद पाँचवें स्थान पर। अगर देशों में बात की जाए तो पाँचवें नंबर पर है यूपी की जनसंख्या।
कुल पुरुष जनसंख्या प्रतिशत कितना है हमारे यहाँ पर, पुरुष है हमारे वहाँ पर दस। देखो पूरा पीछे का फिगर नहीं याद करते तो कोई बात नहीं, पर शुरुआत का तो याद रखिए। देखो दस अरब अड़तालीस, सॉरी दस अरब चौवालीस लाख अस्सी हज़ार पाँच सौ दस, ठीक है, ये बावन परसेंट करीब है, बावन दशमलव उनतीस परसेंट। महिलाओं की बात करें, महिलाओं का परसेंट में देखें तो नौ अरब तिरपन लाख इकतीस हज़ार आठ सौ इकतीस, सैंतालीस दशमलव इकहत्तर परसेंट हो गया। कुल नगरीय जनसंख्या का परसेंट कितना है, चार अरब चौवालीस लाख पचानवे हज़ार तिरसठ, ये करीब बाईस परसेंट बनता है। और ग्रामीण परसेंटेज, ग्रामीण बनता है तो उसमें से उसे लेस करके हम निकाल सकते हैं। ग्रामीण है टोटल पंद्रह अरब तिरपन लाख सत्रह हज़ार दो सौ अड़तीस, ठीक है, ये बनता है करीब सतहत्तर परसेंट। कुल दे, देश की कुल शहरी जनसंख्या उत्तर प्रदेश की, तो शहरी जनसंख्या, ठीक है, देश की कुल शहरी जनसंख्या में उत्तर प्रदेश, ठीक है, तो देखो शहरी जनसंख्या में यूपी को देखेंगे तो महाराष्ट्र के बाद दूसरे नंबर पर आता है, तो ग्यारह दशमलव सेवेंटी नाइन परसेंट टोटल जनसंख्या का देखेंगे तो, ठीक है। देश की कुल ग्रामीण जनसंख्या यूपी में कितनी है, तो देखो देश में पहले नंबर पर आता है ग्रामीण में, ठीक है, इसकी जनसंख्या है करीब अठारह दशमलव तिरसठ परसेंट। एक दशक में बढ़ी कुल जनसंख्या 2001 से लेकर 11 तक, तो ये बढ़ी हुई जनसंख्या है तीन अरब छत्तीस लाख, ठीक है, तीन अरब छत्तीस लाख, सॉरी तीन करोड़ छत्तीस लाख चौदह हज़ार चार सौ बीस, ठीक है, करोड़ में चल रही बात, सॉरी करोड़ में, ठीक है। अब बात आ रही है 2001 से लेकर के 2011 तक, ठीक है, दो औसत दशकीय वार्षिक वृद्धि, ठीक है, तो एक बीस दशमलव बाईस परसेंट। दो हज़ार एक से लेकर के 2011 तक की दशकीय गिरावट देखी जाए तो पाँच दशमलव तिरसठ परसेंट। दो हज़ार एक से 2011 के दौरान पुरुषों और महिलाओं की वृद्धि दर क्रम से उन्नीस दशमलव इकतीस परसेंट और इक्कीस दशमलव तेईस परसेंट। दो हज़ार एक से 2011 के दौरान महिला वृद्धि दर पुरुषों से अधिक रही, ठीक है, तो एक दशमलव बानवे परसेंट अधिक रही। 2001 से 2011 के दौरान ग्रामीण एवं शहरी आबादी में वृद्धि दर क्रमशः, ठीक है, तो ग्रामीण और शहरी, तो वृद्धि दर रही सत्रह दशमलव छियानवे तो ग्रामीण और अट्ठाईस दशमलव बयासी शहरी। औसत जनघनत्व आठ सौ उनतीस। दो हज़ार एक से 2011 के दौरान जनघनत्व में हुई वृद्धि एक सौ उनतालीस की वृद्धि हुई है। जनघनत्व में सभी राज्यों में स्थान यूपी का तो नौवां स्थान है जन्म घनत्व में। दशकीय वृद्धि में सभी राज्यों में तो पाँचवें नंबर पर है, ठीक है। यहाँ तक हमने देख लिया है, आगे देखते हैं हम लोग।
औसत लिंगानुपात तो 912 है 1000 पर। 2001 से 2011 के दौरान वयस्क लिंगानुपात में वृद्धि चौदहवें नंबर पर है। अनुसूचित जनजाति का लिंगानुपात नौ सौ इक्यावन है। एससी का लिंगानुपात 907 है। लिंगानुपात सभी राज्यों में स्थान है छब्बीसवें नंबर पर है। साक्षरता है 67.7 परसेंट। पुरुष एवं महिला साक्षरता है आपकी सतहत्तर दशमलव तीन परसेंट और बावन दशमलव, सॉरी, सत्तावन दशमलव दो परसेंट। पुरुष और महिलाओं का साक्षर परसेंटेज दे रखा है। 2001 से 2011 के दौरान औसत साक्षरता में वृद्धि कितनी हुई है? ग्यारह दशमलव चौंतीस परसेंट। दो हज़ार एक से 2011 के दौरान पुरुषों एवं महिलाओं में वृद्धि, ठीक है, साक्षरता में वृद्धि कितनी हुई है? आठ दशमलव नौ परसेंट और पंद्रह दस परसेंट की वृद्धि, ठीक है, पुरुषों में आठ और महिलाओं में पंद्रह। साक्षरता सभी राज्यों में स्थान, तो साक्षरता के मामले में उनतीसवें नंबर पर है। जीरो से छः परसेंट, सॉरी, जीरो से छः आयु वर्ग का लिंगानुपात नौ सौ दो है एक हज़ार पर। 2001 से 2011 के दौरान जीरो से छः आयु वर्ग के लिंगानुपात में कमी तो चौदह की कमी आई है। कितनी कमी आई है? फोर्टीन की कमी आई है। सर्वाधिक व सबसे कम जनसंख्या वाले जिले कौन कौन से हैं? तो प्रयागराज और महोबा हैं। कौन कौन से हैं? प्रयागराज और महोबा हैं। चलिए आगे देखते हैं। ठीक है, प्रयागराज और महोबा हो गया आपका। ठीक है, सबसे अधिक और सबसे कम वाले जिले, ठीक है, जनसंख्या वाले जिले। सर्वाधिक व सबसे कम लिंगानुपात वाले जिले जौनपुर हो गया सबसे लिंगानुपात सबसे ज़्यादा, गौतम बुद्ध नगर का सबसे कम। सर्वाधिक व सबसे कम शिशु लिंगानुपात वाले जिले तो बलरामपुर और बागपत हो गए, सबसे ज़्यादा लिंग बलरामपुर में, सबसे कम बागपत में है। सर्वाधिक व सबसे कम साक्षरता वाले जिले तो गौतम बुद्ध नगर और श्रावस्ती। सर्वाधिक व सबसे कम महिला साक्षरता वाले जिले कानपुर और श्रावस्ती। इनमें से ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है, कम वाले और अधिक वाला, ठीक है। सर्वाधिक व सबसे कम पुरुष साक्षरता वाले जिले तो गौतम बुद्ध नगर और श्रावस्ती हो गया। सर्वाधिक जनसंख्या वाले पांच जिले कौन कौन से हैं? आपके गाजियाबाद है, वाराणसी है, लखनऊ है, संत रविदास नगर है और कानपुर नगर है, ठीक है। न्यूनतम जनघनत्व पांच सबसे कम वाले ललितपुर, सोनभद्र, हमीरपुर, महोबा और चित्रकूट। सर्वाधिक नगर वाले जिले घटते क्रम में प्रयागराज, मुरादाबाद, गाजियाबाद, आजमगढ़ और लखनऊ। अब है न्यूनतम जनसंख्या वाले पांच जिले बढ़ते क्रम में महोबा, चित्रकूट, हमीरपुर, श्रावस्ती और ललितपुर। सर्वाधिक पुरुष जनसंख्या वाले पांच जिले प्रयागराज, मुरादाबाद, गाजियाबाद, कानपुर नगर और लखनऊ। सर्वाधिक सर्वाधिक महिला जनसंख्या वाले पांच जिले प्रयागराज, आजमगढ़, जौनपुर और मुरादाबाद और लखनऊ। फिर है सर्वाधिक औसत साक्षरता वाले पांच जिले घटते क्रम में गौतम बुद्ध नगर, कानपुर नगर, औरैया, इटावा, गाजियाबाद।
न्यूनतम औसत साक्षरता वाले पाँच जिले, ठीक है, तो श्रावस्ती, बहराइच, बलरामपुर, बदायूं और रामपुर। फिर है सर्वाधिक महिला साक्षरता वाले पाँच जिले, कानपुर, नख, कानपुर नगर, लखनऊ, गौतम बुद्ध नगर, औरैया और गाजियाबाद। फिर है न्यूनतम महिला साक्षरता वाले पाँच जिले, श्रावस्ती, बलरामपुर, बहराइच, बदायूं और रामपुर। सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाले पाँच जिले, गौतम बुद्ध नगर, औरैया, इटावा, गाजियाबाद और झांसी। सर्वाधिक सबसे कम पुरुष साक्षरता वाले पाँच जिले बढ़ते क्रम में श्रावस्ती, एक मिनट, श्रावस्ती, बहराइच, बलरामपुर, बदायूं और रामपुर। ठीक है, आगे देखते हैं, तिरपन से आगे क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। यहाँ तक हमने देख लिया है, ठीक है, तिरपन तक हमने देख लिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। सर्वाधिक लिंगापन लिंगानुपात वाले जिले जौनपुर, आजमगढ़, देवरिया, प्रतापगढ़ और सुल्तानपुर। लिंगा न्यूनतम लिंगानुपात वाले बढ़ते क्रम में जिले गौतम बुद्ध नगर, बागपत, हमीरपुर, मथुरा, बांदा, कानपुर नगर नगर व औरैया। राज्य में छोटे बड़े नगरों की कुल संख्या तो 915 है। राज्य में कुल नगरों के वैधानिक नगर 630 है। एक से दस लाख आबादी वाले वैधानिक नगर चौंसठ हैं। दस लाख से या इससे अधिक वैधानिक आबादी वाले नगर कितने हैं? सात हैं। दस लाख से अधिक नगरीय आबादी वाले जिले कौन से हैं? कितने हैं? बारह हैं। सर्वाधिक व सबसे कम नगरीय प्रतिशत वाले जिले कितने हैं आपके? गाजियाबाद और श्रावस्ती हैं। सर्वाधिक शहरी आबादी वाले जिले घटते क्रम में गाजियाबाद, लखनऊ, कानपुर, आगरा और मेरठ हैं। सर्वाधिक नगरीय प्रतिशत वाले जिले घटते क्रम में गाजियाबाद, लखनऊ, कानपुर, गौतम बुद्ध नगर और मेरठ हैं। ठीक है, सबसे कम सबसे कम नगरीय प्रतिशत वाले जिले बढ़ते क्रम में श्रावस्ती श्रावस्ती, कुशीनगर, महाराजगंज, सुल्तानपुर और प्रतापगढ़ हैं। दस लाख या इससे अधिक आबादी वाले नगरीय संकुलन आबादी के घटते क्रम में कानपुर है, लखनऊ है, गाजियाबाद, आगरा, वाराणसी, मेरठ व प्रयागराज है। सर्वाधिक व सबसे कम ग्रामीण आबादी वाले जिले प्रयागराज, गौतम बुद्ध नगर हैं। सर्वाधिक ग्रामीण आबादी वाले जिले कितने हैं घटते क्रम में? प्रयागराज, आजमगढ़, जौनपुर, सीतापुर और गोरखपुर हैं। सबसे कम ग्रामीण आबादी वाले जिले बढ़ते क्रम में गौतम बुद्ध नगर, महोबा, हमीरपुर, चित्रकूट और बागपत हैं। देश की के सर्वाधिक ऐसी आबादी वाले राज्य कौन कौन से हैं? उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा, ठीक है, सोलह दशमलव छः परसेंट है, ठीक है, सोलह दशमलव छः परसेंट है। राज्य में कुल एससी जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? तो राज्य में तो राज्य में परसेंटेज की बात की जाए तो आपका बीस दशमलव सिक्सटी नाइन परसेंट है और अगर आबादी देखी जाए तो चार करोड़ तेरह लाख सत्तावन हज़ार छः सौ आठ है। ठीक है, यहाँ तक बात हमने कर ली है। आगे देखते हैं हम लोग।
अब देखिए सर्वाधिक एससी प्रतिशत वाले जिले, ठीक है, सर्वाधिक एससी प्रतिशत वाले जिले घटते क्रम में कौशाम्बी, सीतापुर, हरदोई, उन्नाव और रायबरेली हैं। एससी वाले न्यूनतम वाले कौन कौन से हैं? बल, बागपत, बलरामपुर, गौतम बुद्ध नगर और रामपुर हैं। सर्वाधिक एससी आबादी वाले जिले घटते क्रम में सीतापुर, प्रयागराज, हरदोई, आजमगढ़ और खीरी हैं। न्यूनतम एससी एससी आबादी वाले जिले बढ़ते क्रम में बागपत, श्रावस्ती, गौतम बुद्ध नगर, महोबा और ललितपुर हैं। सर्वाधिक व सबसे कम एससी वाले जिले सीतापुर और बागपत हैं। सर्वाधिक व सबसे कम एससी वाले जिले कौशाम्बी है चौंतीस दशमलव बहत्तर परसेंट, बागपत है ग्यारह दशमलव चौवालीस परसेंट। सर्वाधिक व सबसे कम एसटी वाले जिले सोनभद्र और बागपत हैं। सर्वाधिक व राज्य के कुल एसटी जनसंख्या का परसेंट कितना है? ग्यारह करोड़ चौंतीस लाख दो सौ, ग्यारह करोड़ चौंतीस लाख दो सौ तिहत्तर है करीब। ये हो गया आपका कितना? ये हो गया आपका सर ग्यारह करोड़ नहीं, ग्यारह लाख चौंतीस हज़ार दो सौ तिहत्तर, तो ये करीब हो गया पॉइंट फाइव सेवन परसेंट, ठीक है, पॉइंट फाइव सेवन परसेंट। सर्वाधिक व सबसे कम एसटी वाले जिले सोनभद्र है, ठीक है, और आपका बागपत है सो और आपका एसटी आबादी वाले जिले घटते क्रम में सोनभद्र, बलिया, देवरिया, कुशीनगर और ललितपुर हैं। न्यूनतम एसटी आबादी वाले जिले बागपत, कन्नौज, बदायूं, एटा और कासगंज है, ठीक है। अब यूपी की वन रिपोर्ट देखते हैं हम लोग 2019 के अकॉर्डिंग। नई वन रिपोर्ट भी आ गई है यूपी की, ठीक है, वन रिपोर्ट आ गई है तो वो भी हम देख सकते हैं। पर यह है कि पेपर में कोई सा भी पूछ सकता है, पुरानी और नहीं कोई भी पूछ सकता है, ठीक है, क्योंकि पेपर पहले सेट होते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं उत्तर प्रदेश की वन रिपोर्ट देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश में वनावरण, ठीक है, तो वनावरण है चौदह, ये करीब हो जाएगा आपका, मिलियंस में बात हो रही है, ठीक है, चौदह मिलियन हो गया ये। इसको अगर हम पूरा पढ़ें तो आपका बनेगा करीब एक, एक करोड़ अड़तालीस लाख, नहीं सॉरी एक करोड़, हाँ एक करोड़ अड़तालीस लाख पाँच हज़ार छः पाँच हज़ार, एक मिनट, एक करोड़ यहाँ पे पॉइंट आएगा, ठीक है, एक करोड़ अड़तालीस लाख, ठीक है, एक करोड़ अड़तालीस लाख पाँच सौ पैंसठ वर्ग किलोमीटर, ठीक है, ये बनेगा। अब है पूरे प्रदेश में तर, तनावरण क्षेत्र क्षेत्रफल कितना है, तो सिक्स पॉइंट, एक सेकंड से मिटा देता हूँ, हाँ six point five one percent हो गया। वृक्षावरण कितना है, तो सात हज़ार तीन सौ बयालीस वर्ग किलोमीटर है। वृक्षावरण में कमी कितनी हुई, तो सौ वर्ग किलोमीटर की कमी हो गई, हमारे यहाँ कमी हुई है, ठीक है। गैर वनावरण क्षेत्र कितना है, I S F R दो हज़ार सत्रह की तुलना में, ठीक है, 2017 की हर दो साल बाद आती है ये रिपोर्ट, ठीक है, वन रिपोर्ट। तो जो है ये है हमारे यहाँ एक सौ छब्बीस दशमलव पैंसठ वर्ग किलोमीटर। अब कुल हरित क्षेत्रफल की बात कर लेते हैं हम, कुल वृक्षावरण प्लस वनावरण, तो ये आपका बनेगा nine point one nine percent. कुल वृक्षावरण और वनावरण क्षेत्रफल कितना है, तो बाईस हज़ार एक सौ सैंतालीस दशमलव पैंसठ वर्ग किलोमीटर। 2017 के अनुसार वनावरण एवं वृक्षावरण nine point one eight percent. Uttar Pradesh में वनावरण एवं वर्गीकरण, अति सघन वन, ठीक है, तो one point zero nine percent है, ठीक है, इसका क्षेत्र, इसका क्षेत्रफल है दो हज़ार छः सौ सोलह दशमलव तैंतालीस वर्ग किलोमीटर। मध्यम सघन वन कितने हैं, तो one point six nine percent है, ये आपका चार हज़ार अस्सी दशमलव चार वर्ग किलोमीटर। खुले वन कितने हैं हमारे यहाँ पे, तो खुले वन हैं आठ हज़ार एक सौ नौ, नहीं सॉरी आठ हज़ार, आठ हज़ार नहीं, इक्यासी हज़ार नौ सौ अठारह वर्ग किलोमीटर, ठीक है। और झाड़ियाँ कितनी हैं, पॉइंट टू फोर, ठीक है, पॉइंट टू फोर। अगर वर्ग किलोमीटर बात की जाए तो पाँच सौ अठारह दशमलव बावन वर्ग किलोमीटर, ठीक है। उत्तर प्रदेश में अभिलेखित, अभिलेखित वन क्षेत्रफल कितना है ये देखते हैं हम लोग, ठीक है, चलिए इसको देख लेते हैं। रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया है हमारे यहाँ सोलह हज़ार पाँच सौ बयासी वर्ग किलोमीटर। आरक्षित वन क्षेत्र है बहत्तर दशमलव सेवन नाइन परसेंट, संरक्षित वन क्षेत्र है six point nine eight percent, अवर्गीकृत वन क्षेत्र है बीस दशमलव तेईस परसेंट, ठीक है। ये नोट है, forest recorded forest area F R A से बोला जाता है, ग्रीन वॉश भी कहते हैं इसे। सर्वाधिक वन क्षेत्रफल परसेंटेज वाले जिले हैं सोनभद्र में, ठीक है, सोनभद्र में सबसे ज़्यादा परसेंटेज है आपका छत्तीस दशमलव सेवन नाइन परसेंट है, ठीक है, सबसे ज़्यादा, ठीक है। फिर उसके बाद है चंदौली में, फिर उसके बाद है पीलीभीत में, फिर है मिर्ज़ापुर में, फिर उसके बाद है लास्ट चित्रकूट में, ठीक है। शुरुआत के पांच लेने सबसे ज़्यादा वाले। न्यूनतम वन क्षेत्र की बात की जाए सबसे कम है भदोही में, ठीक है, सबसे कम भदोही में जीरो पॉइंट थ्री परसेंट, ठीक है। फिर देवरिया, फिर बदायूं है, मऊ है और मैनपुरी है, ठीक है। ये हमारी उत्तर प्रदेश की वन रिपोर्ट हो गई, ठीक है। ये कंप्लीट हमने up special कर लिया है। इसी के साथ इस बुक को हमने पूरा आ, क्या नाम है, इस बुक में जो भी up special का दे रखा था तो वो पूरा कंप्लीट हमने कर लिया है। ये क्लास करीब हमने दो घंटे की आपके लिए बनी है ये आपकी, तो आप देख सकते हैं हम आपके लिए कितनी मेहनत कर रहे हैं, ठीक है। और हाँ, आपको कमेंट करना है, कमेंट में भी बताइए कि ये आपका सेशन कैसा लगा, ठीक है। आपको किसी और बुक का भी समरी चाहिए, इस तरह से पढ़ना चाहिए आपको किसी और बुक के बारे में, तो आप मुझे कमेंट करके बताइए, मैं आपके लिए वो बुक्स भी प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक है। आप कमेंट करके बताइए कि आपको ये सेशन कैसा लगा, ठीक है। और आप अभी तक मेरे साथ जुड़े हुए हैं तो आपने सब्सक्राइब शेयर सब कुछ कर ही दिया होगा। अगर नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, शेयर करें अपने साथ के कम से कम एक या दो फ्रेंड्स को इस बुक इस वीडियो को जो है शेयर जरूर करना है एक से दो पढ़ने वाले लोगों को, ठीक है। ठीक है, तो इसी के साथ हम इस वीडियो को विराम देते हैं। Thanks for watching video, take care, bye bye, धन्यवाद।